नमस्कार दोस्तों, भारत के सबसे बड़े online educational channel study IQ में आपका मैं स्वागत करता हूं। मेरा नाम डॉक्टर महिपाल सिंह राठौड़ है और इस लेक्चर में मैं यूगोस्लाविया का इतिहास आपसे डिस्कस करूंगा। यूगोस्लाविया europe का एक देश था जो 20वीं सदी में बना और उसके गठन का इतिहास हम जानेंगे, उसमें कौन-कौन से अलग-अलग एथनिक ग्रुप्स थे उनका इतिहास, थोड़ा सा उनके धर्म और एथनिसिटी के बारे में डिस्कशन, और फाइनली कैसे यूगोस्लाविया अलग-अलग देशों में बट गया yugoslav wars के कारण। तो 1990 के दशक में यहाँ पे कई लड़ाइयाँ हुई जिससे कि ये पूरा देश अलग-अलग हिस्सों में बट गया। ये सभी डिस्कशन शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि study iq ने अपने पेनड्राइव और एंड्रॉयड कोर्सेज जो आप अपने मोबाइल फ़ोन में भी देख सकते हैं लेक्चर्स को, इस तरह के कोर्सेज हमने लॉन्च किए हैं UPSC एग्जाम्स के लिए और साथ ही साथ एसएससी, बैंक और जितने भी अन्य गवर्नमेंट एग्जाम्स होते हैं उनकी तैयारी आप हमारे पेनड्राइव कोर्सेज से घर बैठे कर सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए इस नंबर पे कॉल कीजिए या फिर हमारी वेबसाइट study I Q dot com पे विजिट कीजिए। ये है europe का पॉलिटिकल मैप जो 2008 के बाद की स्थिति दिखाता है। हम बात करने वाले हैं इस रीजन की जो कि साउथ ईस्टर्न रीजन आप कह सकते हैं, इसे हम बॉल्कन रीजन भी कहते हैं क्योंकि ये बॉल्कन पेनिनसुला है। तो इन देशों की हम मुख्यतः बात करने वाले हैं। तो यहाँ पे आपको एक रफ आइडिया होना चाहिए कि हम कहाँ पे जा रहे हैं अब इस लेक्चर में। तो थोड़ा सा जूम इन करते हैं तो आज ये स्थिति है। पुराना जो देश था यूगोस्लाविया, अब वो टूटकर इन देशों में आ चुका है। पहला है slovenia, slovenia का कैपिटल है ल्यूब्लियाना। दूसरा है croatia, कैपिटल है जागरेब, इसकी कोस्ट लाइन बहुत ही लंबी है। और फिर है bosnia और हर्जेगोविना, कैपिटल sarajevo. ध्यान रखिएगा यहाँ पे जे को वाई की तरह प्रोनाउंस किया जाता है, इसीलिए आप नाम में देखेंगे sarajevo होगा, ना कि sarajevo. फिर है अगला देश montenegro और इसका कैपिटल है पोदगोरिसिया। फिर है kosovo, जो कि अभी सभी देश, पूरी दुनिया के सारे देश इसे इंडिपेंडेंट नहीं मानते हैं, लेकिन इसने अपने आप को 2008 में इंडिपेंडेंट घोषित कर दिया था। कैपिटल है प्रिस्टीना। macedonia, जहां से अलेक्जेंडर द ग्रेट निकल कर आया था, कैपिटल है स्कॉपिये। और फिर यहाँ पर है serbia, जिसका कैपिटल है बेलग्रेड। और serbia में ही एक ऑटोनॉमस रीजन है, इसे कहते हैं वोइवोदीना, यहाँ का कैपिटल नोवी साद। आपके लिए ये वाले कैपिटल्स इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, पर हाँ इन्हें ज़रूर ध्यान रखिए कि ल्यूब्लियाना कहाँ है, croatia, जागरेब। कई बार कॉन्फ्रेंसेस होती हैं अलग-अलग, या फिर यूरोपियन यूनियन की कोई मेंबरशिप अगर एक्सेप्ट करता है तो इनसे सवाल आ सकता है। तो इनमें से कई देशों ने अभी ईयू की मेंबरशिप के लिए अप्लाई कर रखा है। आप मुझे ये बताइए इनमें से कौन सा देश इस वक्त ईयू का मेंबर है। तो ये है बॉल्कन पेनिनसुला, जो लाइट कलर में आपको दिख रहा है।
और इसीलिए इन देशों को कई बार balkans भी कहते हैं या फिर बॉल्कन कंट्रीज़ भी कहते हैं। तो बॉल्कन में सिर्फ वो देश नहीं है जो अभी हमने डिस्कस करे, उसके अलावा बल्गेरिया भी आता है और ग्रीस का, ग्रीस भी इसमें शामिल है। लेकिन हमारा मेन जो यहाँ पे फोकस है वो इन कंट्रीज़ पे रहेगा जो अभी हमने डिस्कस किए थे पिछली स्लाइड में, ये वाले। हालांकि इसमें बॉल्कन में अल्बेनिया, ग्रीस, बल्गेरिया और रोमानिया का भी कुछ हिस्सा आता है। तो ये बॉल्कन पेनिनसुला है। इसके पश्चिम में आपको दिखेगा एड्रियाटिक सी और यहाँ दक्षिण में है आयोनियन सी और यहाँ पे है पूर्व में एजियन सी और ब्लैक सी। तो ये कुछ समुद्र हैं जो इसे चारों तरफ से घेर कर रखा हुआ है इन्होंने, और ग्रीस, macedonia, ये सभी देश यहाँ पर स्थित हैं। टर्की का भी कुछ हिस्सा यहाँ पे बॉल्कन पेनिनसुला पर आता है। तो क्वेश्चंस इस तरह से फ्रेम हो सकते हैं कि which of these following countries are not present on the Balkan Peninsula. Turkey option में ज़रूर होगा। आप लोग सोचेंगे टर्की यहाँ नहीं है, लेकिन ध्यान रखिएगा टर्की europe और एशिया दोनों में शामिल है। तो ये बाउंड्री है europe और एशिया की, और टर्की का कुछ हिस्सा यहाँ पे बॉल्कन पेनिनसुला जो कि europe में है वहाँ पर भी आता है। बॉल्कन पेनिनसुला में रहने वाले लोगों को कहते हैं सदर्न स्लाव्स। स्लाव एक बहुत बड़ा एथनो लिंग्विस्टिक ग्रुप है, तो ये सभी एक रेस के लोग हैं, इन्हें कहते हैं स्लाव। ये पाए जाते हैं रशिया में, पूर्वी europe में और सेंट्रल europe में। इसके साथ साथ ही इनकी एक ब्रांच आपको मिलेगी दक्षिणी europe में या फिर साउथ ईस्टर्न europe जिसे कहते हैं, तो ये कहलाते हैं सदर्न स्लाव। और बाकी जो उत्तरी देशों में रह रहे हैं उन्हें कई बार नॉर्दर्न स्लाव भी कहते हैं। तो ये इनके दो बड़े-बड़े ग्रुप हैं और ये सभी स्लाविक भाषाएं बोलते हैं। तो इनके द्वारा बोली जाने वाली जितनी भी भाषाएं हैं, जैसे रशियन है और यूगोस्लाविया की जो भाषाएं हैं जैसे कि क्रोएशियन, सर्बियन, ये सभी स्लाव भाषाओं का एक ग्रुप है, उसमें ये शामिल हैं। तो एथनो लिंग्विस्टिकली ये एक, एक कॉमन ग्रुप है, याद रखना। और इसीलिए रशिया हमेशा इन देशों के लिए एक बंधुत्व की भावना रखता है। वर्ल्ड war वन में याद कीजिए रशिया ने serbia को सपोर्ट किया था ऑस्ट्रिया हंगरी के खिलाफ। तो रशिया का कहना है कि इन लोगों के, जो स्लाविक लोगों के अधिकार हैं, उनकी रक्षा करना हमारा फ़र्ज़ है। तो इस तरह से रशिया कई बार दूसरे देशों में इंटरफेयर भी करता है, आज भी ये चीज़ करी जाती है। जो सदर्न स्लाविक लोगों का इलाका है बॉल्कन पेनिनसुला, ये हमेशा से दो बड़े एम्पायर्स के बीच का एक बॉर्डर लैंड रहा है। और ये दोनों बड़े एम्पायर कौन से हैं मिडीवल एजेस में? ऑटोमन एम्पायर और ऑस्ट्रिया हंगरी। तो लाल रंग में आपको जो एरिया दिख रहा है ये ऑटोमन एम्पायर का एरिया है। ऑटोमन एम्पायर का कैपिटल क्या था? इस्तानबुल, कॉन्स्टेंटिनोपल, यहाँ पे उसका कैपिटल है। और यहाँ से उसने लगभग पूरे मेडिटेरेनियन कोस्ट पे अपना राज किया कई सालों तक। और यहाँ पर है ऑस्ट्रिया हंगरी ब्लू कलर में जो आपको दिख रहा है। अब उसके बीच में ये जो एरिया है ये लगातार कई लड़ाइयों में इसने कभी ऑस्ट्रिया हंगरी की तरफ, कभी ऑटोमन की तरफ, तो इस तरह से चेंजेस होते रहे हैं, जिसके कारण ये बॉर्डर लैंड का इलाका काफ़ी पॉलिटिकली एक्टिव रहा है। लेकिन 20वीं सदी की शुरुआत होते होते लगभग सभी बॉल्कन पेनिनसुला के देशों ने अपने आप को ऑटोमन एम्पायर से आज़ाद करा लिया। तो बल्गेरिया, ग्रीस, montenegro और serbia, इन सभी ने ऑटोमन एम्पायर से अपनी इंडिपेंडेंस ले ली थी 19वीं शताब्दी में। और 20वीं सदी जब शुरू होती है तब इनके बीच में कुछ लड़ाइयाँ भी हुई छोटी सी, जिससे बाकी बचे देश भी ऑटोमन एम्पायर से आज़ाद हो गए।
तो ये ऑटोमन एम्पायर कौन सा है इसको भी देख लीजिए। कैपिटल है इसका कॉन्स्टेंटिनोपल, इस्तानबुल। और ये पूरा जो रेड और पिंक में आपको एरिया दिख रहा है, एक समय में ये ऑटोमन एम्पायर के अंडर में था, लेकिन धीरे धीरे ये जो लाइट कलर में एरिया आपको दिख रहा है ये सब इनसे छीन लिया गया अलग अलग देशों ने। जैसे देखिए फ्रांस और इटली, इंग्लैंड, इन सभी देशों ने कुछ कुछ टेरिटरीज ऑटोमन एम्पायर से छीन ली, क्योंकि वो 19वीं शताब्दी तक बहुत ही कमज़ोर हो गया था। ऑटोमन एम्पायर को कई बार सिक मैन ऑफ europe भी कहते थे, europe का बूढ़ा और बीमार आदमी, क्योंकि जो ऑटोमन एम्पायर इतना बड़ा एम्पायर होते हुए भी काफ़ी धीमी गति से काम करता था और उसे कई लड़ाइयों में हार का मुंह देखना पड़ा। 19वीं शताब्दी की बात चल रही है। तो 19वीं शताब्दी में धीरे धीरे जैसे ग्रीस इंडिपेंडेंट हो गया 1829, 1830 के आसपास, वैसे ही कई देश आज़ाद होते गए। इस मैप में आप देख सकते हैं ग्रीस 1829 में, फिर उसके बाद अल्बेनिया 1912, montenegro 1878, serbia 82, Bulgaria 1912, Romania 1881 और ये 1878 में बल्गारिया। तो ये बॉल्कन का इलाका धीरे धीरे ऑटोमन के एरिया से, ऑटोमन के कंट्रोल से बाहर आता गया। अब ऑस्ट्रिया हंगरी जो दूसरा बड़ा एम्पायर है balkans के जस्ट नॉर्थ में, उत्तर में, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट एम्पायर था और इसने bosnia हर्जेगोविना जैसे ये वाली जो टेरिटरी है, croatia, slovenia, इस वाले पूरे एरिया पे इनका राज था। तो आप देखेंगे कि जो balkans का ट्रेडिशनली इलाका है वो दो बड़े एम्पायर्स के बीच में बटा हुआ था। आप अब मुझे ये बताइए कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर की शुरुआत हुई थी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट व्यक्ति की हत्या से, असैसिनेशन से। वो कौन था कमेंट सेक्शन में बताइए, और उसका असैसिनेशन कहाँ किया गया था। चलिए ये मैं आपको बता देता हूँ, sarajevo में वो मर्डर हुआ था और करने वाले लोग थे serbia के, मर्डर करने वाले लोग serbia के नेशनलिस्ट थे। वर्ल्ड वॉर वन की शुरुआत से कुछ ही समय पहले बॉल्कन में दो लड़ाइयाँ हुई थी। फर्स्ट बॉल्कन वॉर कहते हैं इसे, 1912 में जो हुआ था। तो जो पहले से इंडिपेंडेंट बॉल्कन स्टेट्स हैं, जो ऑटोमन से अपनी आज़ादी 19वीं सदी में, 19वीं शताब्दी में पा चुके हैं, montenegro, ग्रीस, serbia, बल्गेरिया, इन सब ने मिलकर ऑटोमन पे हमला कर दिया और ज़्यादा टेरिटरी कब्जा करने की कोशिश करी। और कुछ ही महीनों बाद सेकेंड वॉर होता है, इसे कहते हैं सेकेंड बॉल्कन वॉर। इसमें क्या होता है कि पहली वाली में जीत होने के बाद बल्गेरिया दूसरों से नाराज़ हो गया, क्योंकि दूसरों ने बल्गेरिया को ज़्यादा एरिया नहीं दिया, तो बल्गेरिया ने इन्हीं अपने पड़ोसियों पे हमला कर दिया और इसका फ़ायदा उठाकर ऑटोमन एम्पायर ने भी बल्गेरिया पे हमला किया, लेकिन बल्गेरिया को इन सब ने मिलकर हरा दिया। तो ये दो लड़ाइयाँ हैं जो वर्ल्ड वॉर वन के जस्ट पहले हुई थी। और उसके बाद 1914 में वर्ल्ड वॉर शुरू होता है। वर्ल्ड वॉर वन की शुरुआत भी इसी एरिया से होती है, बॉल्कन से। और ऑटोमन एम्पायर ने अपनी लगभग सारी टेरिटरी balkans की खो दी थी वर्ल्ड वॉर वन शुरू होने से पहले ही। ऑस्ट्रिया हंगरी जो कि इस लड़ाई में लड़ा नहीं था, वो भी इस लड़ाई के कारण थोड़ा सा कमज़ोर पड़ गया, कारण serbia थोड़ा पावरफुल हो जाता है। तो serbia के पावरफुल होने के कारण ऑस्ट्रिया हंगरी की स्थिति कमज़ोर होती है। ये देखिए, ये है serbia.
तो फर्स्ट वर्ल्ड war में अब मैं डिटेल में नहीं जाऊंगा, मैंने उस पर ऑलरेडी एक वीडियो बना रखा है, आपको देखना है तो आप देख सकते हैं हमारे चैनल पे। फर्स्ट वर्ल्ड war के ख़त्म होने के बाद इस पूरे टेरिटरी को फिर से रीऑर्गेनाइज किया गया। सारे एरियाज़ को और रीजन्स को मिलाकर एक नया किंगडम बनता है, उसका नाम है kingdom of Serb Croats and Slovenes. नाम से ही आप समझ चुके हो, समझ चुके होंगे कि इसमें serbia है, croatia है और slovenia आएगा। तो 18 से 29 तक ये नाम था, उसके बाद इसका नाम बदल कर कह कर दिया गया यूगोस्लाविया। आम बोलचाल की भाषा में हर कोई इसे यूगोस्लाविया का किंगडम ही कहता था। तो दो बड़े बड़े रीजन कौन से थे? पहला ऑस्ट्रिया हंगरी का जो एम्पायर है, जो हार गया था वर्ल्ड war वन में, उस उससे लिया गया slovenia, croatia, वोइवोदीना, bosnia और हर्जेगोविना। और दूसरी ओर किंगडम ऑफ serbia जो कि इंडिपेंडेंट किंगडम था। serbia और montenegro एक हो गए, montenegro भी एक छोटा सा देश था। तो serbia काफ़ी बड़ा और पावरफुल देश था और उसके पास अपनी आर्मी थी, और इन सभी नए नए ऑस्ट्रिया हंगरी से टूटे हुए एरियाज़ के पास अपनी आर्मी नहीं थी। तो इन्होंने serbia को कहा कि आपके पास आर्मी है और हम सब स्लाव देश हैं, तो क्यों ना हम एक हो जाएं। तो ये सभी एक हो गए और ऑस्ट्रिया हंगरी के इन देश और serbia से मिलकर बनता है किंगडम ऑफ yugoslavia. इसे कई बार यूगोस्लाविया वन भी कहा जाता है क्योंकि ये पहला यूगोस्लाविया था और द्वितीय विश्व युद्ध के बाद में जो यूगोस्लाविया बनता है वो एक नया देश था, वो किंगडम नहीं था, वहाँ पे रिपब्लिक था, वो सरकार थी जहाँ पे प्रेसिडेंट होता था, ना कि राजा। इस नए देश में कई अलग-अलग तरह के लोग थे जिनके अलग धर्म थे, अलग भाषाएं थी, अलग वो अपने आप को अलग देश मानते थे। और इन सभी अलग-अलग एथनिसिटीज़ में सबसे ज़्यादा डोमिनेट कौन कर रहा था? सर्ब। तो पूरी सरकार में, मिलिट्री एडमिनिस्ट्रेशन में सर्ब्स सबसे ज़्यादा डोमिनेटिंग थे। कारण serbia के लोग यानी जो सर्ब्स हैं एथनिकली, उनका नंबर भी ज़्यादा है और दूसरा किंगडम ऑफ serbia की आर्मी थी, तो आर्मी ताकतवर होने के कारण सरकार में भी आपकी पकड़ ज़्यादा रहेगी। और जो serbia का राजा था उसे ही किंगडम ऑफ yugoslavia का राजा बना दिया गया। तो इसीलिए सर्ब्स जो हैं दूसरे सभी एथनिसिटीज़ के ऊपर हावी थे, वो ज़्यादा पावरफुल थे। तो ये है किंगडम ऑफ yugoslavia जो प्रथम विश्व युद्ध के बाद बना। ये इसका एरिया है, europe के पॉलिटिकल मैप में आप देख सकते हैं ग्रीन कलर में पूरा। तो द्वितीय विश्व युद्ध जब शुरू हुआ तो 1941 में एक्सिस पावर्स यानी जर्मनी और इटली ने मिलकर किस पर हमला किया? यूगोस्लाविया पे, और इस देश को हरा दिया, यहाँ की आर्मी को हरा दिया और पूरे एम्पायर को अलग-अलग छोटे-छोटे स्टेट्स में बांट दिया। खास करके croatia पे उनकी बहुत मेहरबानी थी। croatia को इटली बहुत समय से भड़काने की कोशिश कर रहा था कि तुम अलग हो जाओ, क्यों किंगडम ऑफ serbia की गुलामी झेल रहे हो इस यूगोस्लाविया नाम के देश में। तो croatia को बहुत समय से कोशिश कर रहे थे अलग कर दें इटली के लोग, और फाइनली इस लड़ाई में हराने के बाद croatia को उन्होंने आज़ादी दे दी। और croatia में भी कई लोग थे क्रोट्स, उन्हें कहते हैं croatia के लोगों को क्या कहेंगे, क्रोट्स। कई क्रोट्स चाहते थे कि हम आज़ाद रहें, serbia के अंडर में हमें नहीं रहना है। तो उनमें कुछ बहुत ज़्यादा मिलिट्री और नेशनलिस्टिक सोच वाले जो लोग थे उन्होंने एक मिलिशिया बनाया जिसे कहते हैं उस्तासे या उस्ताशी मिलिशिया। उस्ताशी ने सर्ब्स के साथ genocide किया, उन्होंने उनका नरसंहार किया, कई सारे सर्ब्स को मार दिया गया, कई हज़ारों सर्ब्स को जो croatia के एरिया में रहते थे उन्हें मार दिया गया। और इस एक्सिस पावर के ऑक्यूपेशन के खिलाफ कई सारे सर्ब्स ने हथियार उठाए और उन्होंने पहाड़ों में छुप छुप कर गुरिल्ला वॉरफेयर शुरू किया एक्सिस ऑक्यूपेशन के खिलाफ। तो इसमें कम्युनिस्ट थे और कई सारे रॉयलिस्ट थे, यानी जो राजा को वापस लाना चाहते थे, मोनार्की चाहते थे। राजा लड़ाई छिड़ते ही कहाँ भाग गया था? लंदन। तो जो किंगडम ऑफ serbia का राजा है वो तो लंदन में बैठा था, लेकिन उसके जो वफादार लोग हैं वो अभी भी यहाँ पे यूगोस्लाविया में लड़ाई लड़ रहे थे। 1945 में विश्व युद्ध खत्म हुआ और उसके बाद जर्मनी और इटली की हार हुई, आपको पता ही होगा। तो ऐसे में socialist federal republic of Yugoslavia की स्थापना करी गई और मोनार्की को हटा दिया गया। राजा ने कोशिश करी कि मैं फिर से चला जाऊं इंग्लैंड, लेकिन इंग्लैंड ने उस पर दबाव बनाया कि नहीं, अब राजा की बारी नहीं है, राजा महाराजाओं का ज़माना गया, अब तो सोशलिस्ट फेडरल रिपब्लिक बनेगा जनता की पसंद से। तो यहाँ पे एक रिपब्लिक तैयार होता है और इसे कहते हैं यूगोस्लाविया सेकेंड या यूगोस्लाविया पार्ट टू या टू पॉइंट ओ कह लीजिए आप। यह है 1945 की बात। अब मैं आगे कई जगह एब्रीविएट इसे करूंगा एस एफ आर वाई के नाम से, तो आप समझ जाना ये कौन सा है, socialist federal republic of Yugoslavia. तो इस फेडरल रिपब्लिक में नाम से ही आप समझ पा रहे होंगे ये फेडरल रिपब्लिक है, इसमें बहुत सारे अलग-अलग स्टेट्स हैं जो अपने आप में एक देश की तरह काम कर रहे हैं, बहुत ऑटोनॉमी दे रखी है। तो पहली बात तो ये एक कम्युनिस्ट देश था, यहाँ पे जो सरकार बनी वो कम्युनिस्ट थी और उसमें छः सोशलिस्ट रिपब्लिक थे जो मिलकर इस देश को बनाते थे। पहला कौन सा है? bosnia और हर्जेगोविना, ये वाला। दूसरा है croatia, तीसरा है macedonia, चौथा है montenegro, पांचवा है serbia और छठा है slovenia. अब यहाँ पे दो ऑटोनॉमस प्रोविंसेस थे, तो पहला है वॉयवोडीना, तो ये है वॉयवोडीना, ये serbia का हिस्सा था लेकिन इसे काफ़ी ऑटोनॉमी दे रखी थी। और एक और था kosovo, तो ये भी serbia का हिस्सा है लेकिन इसे भी काफ़ी स्वायत्तता दी हुई है, काफ़ी ऑटोनॉमी मिली हुई है। तो अगर आप इन दोनों को भी गिनते हैं तो आठ हिस्से हो जाएंगे, वैसे छः हिस्से हैं। यहाँ पे आप इनके नाम देख सकते हैं। इनके नाम देखिए ऐसे थे जैसा यूएसएसआर में होता था वैसा ही कुछ कुछ यहाँ भी नामकरण है। तो socialist republic of Slovenia, S R of Croatia, Vojvodina, S A P यानी socialist autonomous, Serbian autonomous province of Vojvodina और Serbian autonomous province of Kosovo, और बाकी सारे सोशलिस्ट रिपब्लिक हैं। तो इन दोनों को ऑटोनॉमी उस वक्त से दी गई है 1945 से। तो अब हम इस देश का इतिहास जानेंगे कि कैसे ये सारे सोशलिस्ट रिपब्लिक टूटकर इस स्थिति में पहुंच गए। 2008 का ये मैप है। अब ये देश आप देख सकते हैं। तो ये जो 1945 से उन्नीस सौ बानवे तक जो देश रहा ये एक वन पार्टी स्टेट था, यानी यहाँ पे सिर्फ एक कम्युनिस्ट सरकार थी, मल्टी पार्टी इलेक्शंस नहीं होते थे। 1990 में जाकर हुए थे। शुरू में कोशिश भी करी गई लेकिन कम्युनिस्टों ने उसे दबा दिया, सामने वाले सारे विरोधियों को अपने जेल में डाल दिया या मरवा दिया। तो ये एक तरह से डिक्टेटरशिप भी थी। और यहाँ पे नारा क्या दिया गया, ब्रदरहुड एंड यूनिटी। क्योंकि यहाँ पे इतने अलग-अलग एथनिसिटी के लोग हैं, इतने अलग-अलग नेशनैलिटीज़ के लोग हैं, तो उन्हें एकजुट रखने के लिए वहाँ का जो डिक्टेटर था tito, उसने नारा दिया ब्रदरहुड एंड यूनिटी, सब भाईचारे से मिलकर रहेंगे और तानाशाही रहेगी मेरी जोसेफ ब्रोज tito की। तो ये हैं जोसेफ ब्रोज tito, 20वीं सदी के सबसे फेमस नेताओं में से एक। ये एक कम्युनिस्ट रेवोल्यूशनरी थे और इन्होंने एक्सिस ऑक्यूपेशन के खिलाफ गुरिल्ला वॉरफेयर किया था, छापामार युद्ध किया था पहाड़ों में रहते हुए, जब 1941 से 45 तक जर्मनी और इटली ने यूगोस्लाविया पे कब्जा कर रखा था। तो उन्हें हराने के बाद इनका फैक्शन जीत गया था, ठीक है, और इन्होंने राजा को फिर से नहीं आने दिया, इन्होंने सत्ता अपने पास रख ली। तो 1945 से लेकर 80 तक जोसेफ tito ही पावर में थे। कुछ समय ये प्राइम मिनिस्टर रहे, फिर फिफ्टीज़ में ये प्रेसिडेंट बन गए और फिर आजीवन प्रेसिडेंट, कोई चुनाव नहीं, मैं ही प्रेसिडेंट रहूँगा, ये इनकी विचारधारा थी। लेकिन इन्हें बेनेवोलेंट डिक्टेटर कहा जाता है, यानी ये तानाशाह तो थे लेकिन स्टालिन की तरह नहीं थे कि करोड़ों लोगों को मरवा दिया अपने ही देश में। हाँ, इन्होंने भी अपने कई विरोधियों को मरवाया, कईयों को जेल में डाला, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं जितना स्टालिन और हिटलर ने किया था। तो इसलिए बीसवीं सदी के जो नेता हैं, जो हिस्टोरियंस हैं, इन्हें क्रूर तानाशाह नहीं मानते, इन्हें एक अच्छा तानाशाह माना जाता है, बेनेवोलेंट डिक्टेटर। ये बहुत ही पॉपुलर थे अपने देश में, यूगोस्लाविया में और साथ-साथ ही पूरी दुनिया में। तो इनके लगभग सभी देशों से अच्छे रिश्ते थे और इन्हें यूगोस्लाविया में एक यूनिफाइंग नेता की तरह देखा जाता था कि पूरे देश को एकजुट रखने में जिस व्यक्ति का हाथ है तो वो है जोसेफ ब्रोज। अगर जोसेफ ब्रोज नहीं है तो यूगोस्लाविया एक नहीं रह सकता। और सच में इनके मरने के 10 साल के अंदर अंदर ही वहाँ पे लड़ाइयाँ शुरू हो गई। तो लोग तब भी कहते थे कि जोसेफ ब्रोज ही इस देश को एकजुट बनाए रखे हुए हैं। इनकी इंटरनल पॉलिसी ऐसी थी जिससे पीसफुल कोएग्जिस्टेंस पॉसिबल था, शांति बनी बनाई हुई थी इन्होंने। कैसे नेशनलिज्म, राष्ट्रवाद की जो भावनाएं हैं उसे किसी तरह से आगे नहीं बढ़ने देते थे। कहीं पे एक बार भी अगर कोई रैली हो गई, क्रोएशियंस ने कहीं बात कर दी कि हमें अलग देश बनाना है croatia, उसी वक्त उन सबको पकड़ के जेल में डाल दिया जाता था। slovenia, croatia, macedonia, इन सभी में नेशनलिज्म की भावना बिल्कुल नहीं उभर कर आने दी। इन सभी को सर्बियन जो पावरफुल लोग हैं, सर्बियन एलीट हैं, उनके अंडर में इन्हें सप्रेस करके रखा गया और बार-बार भाईचारे की बात करते थे, ब्रदरहुड, यूनिटी की बार-बार ये नारा देते थे। और tito कोल्ड war के दौरान, शीत युद्ध के काल में नॉन अलाइंड मूवमेंट के फाउंडर हैं। हालांकि शुरुआत में ये यूएसएसआर के साथ थे क्योंकि ये भी कम्युनिस्ट हैं, स्टालिन यूएसएसआर कम्युनिस्ट देश हैं, तो पहले तो कुछ साल, दो तीन साल ये स्टालिन की साइड में थे, लेकिन 1948 में इनका स्टालिन से कुछ झगड़ा हो गया, इनकी बनी नहीं। इन्होंने सोचा कि स्टालिन बहुत ज़्यादा हस्तक्षेप करने की कोशिश कर रहे हैं, जैसे कि उन्होंने स्टालिन ने पूर्वी europe के सभी देशों में अपनी एक कठपुतली सरकार खड़ी कर दी थी, वैसी ही कुछ कोशिश वो यहाँ भी कर रहे थे कि यूगोस्लाविया में भी मेरे अनुसार चले, यानी कि जो रशिया की कम्युनिस्ट पार्टी चाहती है वैसा यहाँ पे यूगोस्लाविया में हो। तो ये tito को बिल्कुल मंजूर नहीं था। tito ने यूएसएसआर से अपना नाता तोड़ लिया 1948 में, काफ़ी जल्दी ही, कोल्ड war की बिल्कुल शुरुआती वक्त में। और फिर 1960 में जब नॉन अलाइंड मूवमेंट की शुरुआत होती है तो ये उसके फाउंडिंग मेंबर्स में से थे। तो ये हैं हमारे प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू, ये हैं घाना के प्रेसिडेंट, ये इजिप्ट के प्रेसिडेंट नासिर, ये हैं इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट और ये हैं जोसेफ ब्रोस tito. ये 1960 की एक फ़ोटो है, यहाँ पे डिटेल पढ़ सकते हैं पॉज करके अगर आपका मन है। तो ये पूरे शीत युद्ध के दौरान न्यूट्रल रहे। ऐसा नहीं है कि यूएसएसआर को छोड़ के इन्होंने अमेरिका का दामन थाम लिया, जी नहीं, ये बहुत ही समझदार व्यक्ति थे। इन्होंने ईस्टर्न और वेस्टर्न दोनों ब्लॉक से वित्तीय सहायता प्राप्त करी। कभी ऐसा लगता था कि ये यूएसएसआर की तरफ चले जाएंगे, यूएसएसआर इन्हें पैसा देता था, कई सारे इन्हें फाइनेंशियल हेल्प करी जाती थी, लेकिन ये फाइनेंशियल हेल्प लेने के बाद कभी यूएसएसआर की तरफ नहीं गए। सिमिलरली इन्होंने आईएमएफ और अलग-अलग जो वित्तीय संस्थाएं हैं जो अमेरिका के कंट्रोल में रही हैं काफ़ी हद तक, वहाँ से ये पैसा लेते थे और उसके बाद अमेरिका को लगता था कि ये हमें सपोर्ट करेंगे, स्टालिन के बिल्कुल खिलाफ हो जाएंगे, तो ऐसा भी इन्होंने कभी नहीं किया। अब हम आएंगे यूगोस्लाविया के सबसे महत्वपूर्ण पार्ट पे, वो है यहाँ का एथनिक डिस्ट्रीब्यूशन। कई अलग-अलग तरह के लोग यहाँ रहते हैं, कई अलग-अलग एथनिसिटी के। देखिए हैं ये सभी स्लाव, ठीक है, रेस इनकी सभी स्लाव, स्लाविक रेस है, लेकिन इनकी एथनिसिटी अलग है, बोली थोड़ी सी अलग है, भाषाएं हल्की सी अलग हैं, स्क्रिप्ट भी अलग है। तो हम एथनिसिटी कौन सी कहाँ पे मिलती है ये देखेंगे। उत्तर से शुरू करेंगे, सबसे उत्तर में है slovenia. तो slovenia में रहने वाले लोगों को कहते हैं स्लोवीन या फिर स्लोवीनियंस, और इनका धर्म कौन सा है, ये मोस्टली रोमन कैथलिक हैं। अगली स्लाइड में मैं आपको इनके धर्म सबके लिखे हुए होंगे, एक बार यहाँ पे भी समझ लीजिए। तो यहाँ पे है रोमन कैथलिक्स, ठीक है, जिनका हेड कौन होता है, पोप, और पोप कहाँ पे बैठता है, वेटिकन में पोप का निवास है। तो रोमन कैथलिक slovenia के ज़्यादातर लोग हैं, ठीक है, सारे नहीं हैं, हंड्रेड परसेंट नहीं है, लेकिन मेजॉरिटी। फिर है croatia. अब croatia में आपको जो ये येलो कलर का इलाका दिख रहा है, ये तो है एथनिक क्रोट्स, तो जो croatia के लोग हैं उन्हें कहते हैं क्रोट। लेकिन croatia में कई सारे सर्ब्स भी हमें मिलेंगे। तो ये जो पिंक या वायलेट कलर में आपको यहाँ दिख रहे हैं ये है सर्ब। तो croatia जो आज का देश है उसमें सर्ब लोग भी रहते हैं और साथ ही साथ क्रोट्स। और क्रोट्स का धर्म कौन सा है, क्रोट्स भी हैं रोमन कैथलिक। तो slovenia और croatia मेजॉरिटी रोमन कैथलिक लोग हैं, ठीक है। फिर हम आएंगे तीसरा देश है bosnia और हर्जेगोविना। अब bosnia में जो एथनिसिटी के लोग रहते हैं उस एथनिसिटी को कहते हैं बॉस्नियंस या फिर बॉस्नियाक्स, और इनका धर्म कौन सा है, इस्लाम। तो इसलिए कई बार यहाँ पे आप इन्हें देखेंगे मुस्लिम लिखा जाता है या फिर बॉस्नियाक्स भी लिखा जाएगा, ये शब्द भी इस्तेमाल, इस्तेमाल होगा बॉस्नियाक्स।
तो यहाँ जो ग्रीन कलर में आपको ये एरिया दिख रहा है ये सब है बॉस्नियाक्स डोमिनेटेड, बॉस्नियाक मेजॉरिटी इलाका। और bosnia में भी सर्ब लोग रहते हैं, यहाँ पे देख ही सकते हैं आप, ये सर्ब का इलाका है और ये वापस बॉस्नियाक। और ये जो ग्रे एरिया दिख रहा है ना, यहाँ पे कोई मेजॉरिटी नहीं है, सबकी आबादी लगभग बराबर है। तो bosnia में बहुत ज़्यादा मिक्सचर है। bosnia एक ऐसा देश है इन सारे balkans में जहाँ पे सबसे ज़्यादा तरह के एथनिसिटी के लोग आपको मिलेंगे और इनका नंबर भी काफ़ी बड़ा है, यानी कि ऐसा नहीं है कि 80-90% एक ही एथनिसिटी है। फिर है serbia. serbia में कौन सी एथनिसिटी सबसे ज़्यादा है? सर्ब। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा सर्ब्स हैं, लेकिन जो serbia का ऑटोनॉमस प्रोविंस है kosovo, kosovo में रहने वाले लोग हैं मुस्लिम, लेकिन उनकी एथनिसिटी क्या है? ये बॉस्नियाक नहीं है, इनकी एथनिसिटी होगी अल्बेनियन। तो यहाँ पे अल्बेनियन एथनिसिटी के लोग हमें मिलेंगे। कहाँ पे? ये जो ये वाला इलाका है ये है kosovo. I am sorry, मैंने पहले यहाँ पे टिक कर दिया था, ये नहीं है, ये है, ये है kosovo. यहाँ पे मिलेंगे अल्बेनियन एथनिसिटी के लोग, क्योंकि ये रहा अल्बेनिया देश। अल्बेनिया में भी मेजॉरिटी मुस्लिम है, इस्लाम है, और एथनिसिटी इनकी भी अल्बेनियन है और यहाँ पर भी अल्बेनियन है। अच्छा, सर्ब्स का धर्म कौन सा है? सर्ब है ईस्टर्न ऑर्थोडॉक्स। तो अब ये है तो क्रिश्चियन, लेकिन ईस्टर्न ऑर्थोडॉक्स ये वाला इनका धर्म है। देखिए क्रिश्चियनिटी में बहुत सारी अलग अलग ब्रांचेस हैं, सबसे बड़ी बड़ी ब्रांचेस यही वाली हैं, रोमन कैथलिक और ईस्टर्न ऑर्थोडॉक्स। तो ईस्टर्न ऑर्थोडॉक्स के धर्म के जो लोग हैं वो ज़्यादातर इन स्लाविक देशों में ही मिलते हैं। और टर्की से कॉन्स्टेंटिनोपल में जब ईस्टर्न रोमन एम्पायर था वहाँ पे ये चर्च अलग हुआ था, और वेटिकन जो कि रोम में था वहाँ पे पहले उसे कहते थे वेस्टर्न चर्च और ईस्टर्न चर्च, ऐसे दो हिस्से हो गए थे। तो अब जो वेस्टर्न चर्च है वेटिकन वाला, उसे हम कहते हैं उनके फॉलोअर्स को रोमन कैथलिक, और ईस्टर्न ऑर्थोडॉक्स ज़्यादातर रशिया या फिर ये जो स्लाविक देश हैं यहाँ पे इनके फॉलोअर्स मिलेंगे। तो ईस्टर्न ऑर्थोडॉक्स हैं सर्बियन एथनिसिटी के लोग। फ़र्क समझिएगा, देखिए एथनिसिटी और धर्म में फ़र्क है, मैं आपको बार बार ये चीज़ बता रहा हूँ। जैसे मैंने आपको बताया ना kosovo, kosovo में रहने वाले भी मुस्लिम हैं और बॉस्नियाक भी मुस्लिम हैं, लेकिन bosnia के मुस्लिम्स को कहेंगे बॉस्नियाक्स, इनकी एथनिसिटी है बॉस्नियाक्स, और यहाँ पे रहने वालों की एथनिसिटी है अल्बेनियंस, ठीक है। फिर है macedonia. तो macedonia में भी ज़्यादातर ईस्टर्न ऑर्थोडॉक्स हैं, लेकिन यहाँ पे भी काफ़ी संख्या में मुस्लिम्स मिलेंगे। तो इन देशों में मुस्लिम धर्म कहाँ से आया? ऑटोमन एम्पायर के रूल में था ये पूरा एरिया, इसलिए यहाँ पे काफ़ी इस्लाम के फॉलोअर्स आपको मिलेंगे। तो ये हैं यहाँ की मेन एथनिसिटीज़। अब यहाँ पे मैंने इस टेबल में लिस्ट कर दिया है। तो एथनिक ग्रुप देखिए, सर्बियंस, धर्म कौन सा है? ईस्टर्न ऑर्थोडॉक्स। देश कौन सा है? मेनली यूगोस्लाविया, जो पूरा यूगोस्लाविया देश है, या फिर कोर एरिया इनका serbia है। फिर है बॉस्नियन, यहाँ पे धर्म क्या है? इस्लाम, और देश कौन सा? bosnia and herzegovina. फिर क्रोट्स, क्रोट्स हैं रोमन कैथलिक, ठीक है, कैथलिक या रोमन कैथलिक, और ये है croatia देश में मेनली आपको मिलेंगे, थोड़ा कुछ क्रोट्स आपको bosnia में भी मिलेंगे।
फिर है अल्बेनियंस, तो अल्बेनियंस का धर्म है इस्लाम, और कौन से देश में? अल्बेनिया में, और ऑटोनॉमस प्रोविंस ऑफ kosovo, यहाँ पे ये मिलेंगे। Slovenes, Catholic, Roman Catholic Slovenia में। और फिर है मॉन्टीनीग्रिन्स, ये भी ईस्टर्न ऑर्थोडॉक्स हैं और ये कहाँ मिलेंगे? montenegro में। तो ये हमने छोड़ दिया था, montenegro ये वाला देश है। montenegro में भी क्या है सबसे ज़्यादा? ईस्टर्न ऑर्थोडॉक्स, ये मेजॉरिटी ईस्टर्न ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियंस हैं। और एथनिसिटी क्या है? मॉन्टीनीग्रन्स, ध्यान देना एथनिसिटी अलग है। तो आप देखेंगे कितनी सारी एथनिसिटीज़ हैं यहाँ पे, अलग अलग एथनिसिटीज़, अलग अलग धर्म, इन सभी से मिलकर बना था यूगोस्लाविया। और यही सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आई आगे जाकर tito की मौत के बाद में इस देश में आपस में इन सभी एथनिसिटीज़ में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स हुई। ये धर्म के अनुसार एक मैप बनाया गया है। तो जो रोमन कैथोलिक देश हैं मेजॉरिटी, वो मार्क्ड हैं slovenia और croatia डार्क कलर्ड में। फिर बीच में जो मुस्लिम मेजॉरिटी हैं वो है bosnia हर्जेगोविना और kosovo का ऑटोनोमस प्रोविंस, ये ग्रीन में है। और जो लाइट कलर्ड में है ये सभी हैं ईस्टर्न ऑर्थोडॉक्स। तो अब serbia और montenegro दोनों ईस्टर्न ऑर्थोडॉक्स हैं, लेकिन इनकी एथनिसिटी अलग है। ये हैं सर्बियंस और ये हैं मॉन्टीनीग्रिन्स, ठीक है। और macedonia में भी मेजॉरिटी ईस्टर्न ऑर्थोडॉक्स है, लेकिन यहाँ पे भी काफ़ी अच्छी संख्या है मुस्लिम्स की। तो ये एक मैप तो हमने देख लिया धर्म के अनुसार, और इससे पिछला वाला जो मैप था ये है एथनिसिटी के अनुसार। ओके, तो अब अगर आपको नहीं समझ में आया तो इसे पॉज करके एक बार फिर से आराम से देख लीजिए, क्योंकि आगे बार बार इस मैप का जिक्र आएगा। वैसे मैं आपको बताता जाऊंगा इन एथनिसिटीज़ के बारे में जहाँ पे भी हम लड़ाई की बात करेंगे। अब हम आएंगे downfall of S F R Y Yugoslavia. तो 1980 में जोसेप ब्रोज tito की मृत्यु हो जाती है। उनकी मृत्यु के बाद यूगोस्लाविया के जो रिपब्लिक्स हैं, जो छह रिपब्लिक हैं, इन्होंने क्या सिस्टम बनाया कि अब प्रेसिडेंसी किसी एक व्यक्ति के पास नहीं रहेगी। इन हर रिपब्लिक का एक प्रेसिडेंट हुआ करता था जो अब रोटेशन के बेसिस पर प्रेसिडेंट बनेगा पूरे यूगोस्लाविया का। तो इसे कहते हैं डिसेंट्रलाइज्ड या रोटेटिंग प्रेसिडेंसी। तो एक साल serbia का रहेगा, अगले साल croatia का प्रेसिडेंट जो है वो पूरे यूगोस्लाविया का प्रेसिडेंट बन जाएगा। इस तरह से प्रेसिडेंसी रोटेट होती रहेगी। तो ये पावर शेयरिंग के हिसाब से तो बहुत अच्छा लगेगा आपको कि ठीक है कोई भी एक हावी नहीं होगा, लेकिन इसने देश को बहुत कमज़ोर बना दिया, क्योंकि वो जो रोटेटिंग प्रेसिडेंसी वाला व्यक्ति था ना, उसके पास कुछ पावर कुछ भी नहीं होती थी, वो सिर्फ एक नाम का प्रेसिडेंट था पूरे यूगोस्लाविया का। सब अपने अपने रिपब्लिक में अपनी चलाने लग गए। Centralised policy, unity, brother brotherhood की बातें, भाईचारे की बातें अब कोई नहीं करता था। तो ये 1980 के दशक की बात है। फिर 80 के दशक में इकोनॉमी बहुत बुरी तरह से नीचे आती गई, इकोनॉमिक ग्रोथ ठप सी हो गई। याद कीजिए इस समय यूएसएसआर भी अपने पतन पर था, यूएसएसआर में भी इकोनॉमी बहुत सफ़र कर रही थी, वहाँ पे भी ग्लासनोस्ट पेरेस्ट्रोइका के रिफॉर्म्स आए थे, लेकिन यहाँ पे इतने बड़े लेवल के रिफॉर्म्स नहीं आए। जब रिफॉर्म्स लाने की कोशिश करी गई, क्यों करी गई? आईएमएफ ने लोन देने की शर्त ये रखी कि आप रिफॉर्म्स लाइए इकोनॉमी में, ठीक है, सोशलिस्टिक मॉडल से मार्केट इकोनॉमी की तरफ जाइए। आईएमएफ के लोन्स के लिए जो सुधार कार्यक्रम शुरू किया गया था वो पूरी तरह से फेल हुआ। देश में बेरोजगारी बेतहाशा बढ़ गई और हाइपर इन्फ्लेशन, मुद्रास्फीति की दर इतनी ज़्यादा बढ़ गई कि एक समय में इन्हें 500 बिलियन का नोट छापना पड़ा था। तो आपने जिम्बाब्वे का एग्जाम्पल शायद सुना होगा, वहाँ पे भी कुछ इस तरह की स्थिति है अभी भी। तो 500 बिलियन का नोट वहाँ पे उन्नीस सौ बानवे तिरानवे के आसपास में छपा था।
और ये सब जब चल रहा था, यानी इकोनॉमी का पूरी तरह से बेड़ा गर्क था, उस ऐसे वक्त में एथनिक नेशनलिज्म की शुरुआत होती है। अब राष्ट्रवाद की भावनाएं फिर से उभर कर आने लगी। अलग-अलग रिपब्लिक्स में ये बात आई कि हम अलग होना चाहिए, हमारा देश अलग होना चाहिए, हमारे पास ज़्यादा पैसा है तो हम क्यों इन गरीब वाले जो रिपब्लिक्स हैं उनकी सहायता करें। तो ऐसी ही कुछ सोच थी उत्तरी यूगोस्लाविया यानी कि slovenia और croatia की। तो slovenia और croatia चाहते थे कि हमारे पास बहुत ज़्यादा समृद्धि है, हमारे पास समृद्धि है, पैसा है, तो हम जो दक्षिणी यूगोस्लाविया के जो रिपब्लिक्स हैं, खास करके kosovo, serbia, उन्हें पैसा क्यों दें? अगर देश एक होगा तो, तो देना पड़ेगा ना, क्रॉस सब्सिडाइज करना पड़ेगा। तो serbia चाहता था कि सेंट्रलाइजेशन बढ़े, और serbia की ये सोच थी कि जो रीडिस्ट्रीब्यूशन है पैसे का उससे पूरे देश का फ़ायदा हो। और जो slovenia और croatia के लोग थे वो चाहते थे कि डिसेंट्रलाइजेशन हो, यानी हमारी ताकतें और ज़्यादा बढ़े, रिपब्लिक्स को और ज़्यादा पावर, पावर दी जाए, सेंटर की पावर कमज़ोर हो, स्टेट्स की पावर, फेडरल रिपब्लिक्स की पावर बढ़ जाए। आईएमएफ के बदले में जो रिफॉर्म्स किए गए उनसे कुछ थोड़ा बहुत जो फ़ायदा हुआ था वो भी इन्हीं को हुआ था। इन्होंने अपने मार्केट इकोनॉमी को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाया और आज भी ये दूसरे बाल्कन देशों के मुकाबले थोड़े ज़्यादा विकसित हैं। लेकिन ये जो दोनों के बीच में टकरार थी, इससे इनके बीच में काफ़ी परेशानियां आई। ये जो दोनों का रिफॉर्म एजेंडा था, दोनों का अलग था। serbia क्या चाहता था? डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ, पैसा बांट दिया जाए सब में। और slovenia और croatia क्या चाहते थे कि हमारा पैसा, हमारी समृद्धि हम तक ही रहे, हम दूसरे रिपब्लिक्स को नहीं देना चाहते हैं। फिर शुरुआत होती है राष्ट्रवाद की। सारी दिक्कत राष्ट्रवाद की यहाँ शुरू होती है kosovo से। तो ये kosovo है, 1991 का यहाँ का एक मैप देखिए। यहाँ पे जो ग्रीन कलर में आपको पूरा एरिया दिख रहा है ये है अल्बेनियंस। धर्म कौन सा है इनका? इस्लाम। और उत्तर में 10% के आसपास आबादी है सर्ब, एथनिक सर्ब्स। ये कौन से धर्म के होते हैं? ईस्टर्न ऑर्थोडॉक्स। तो kosovo के जो लोग थे वो और ज़्यादा ऑटोनॉमी मांगने लगे। कारण, kosovo बहुत ही गरीब एरिया था, पूरे देश के सबसे गरीब इलाकों में से एक था kosovo, बहुत ही पिछड़ा हुआ इलाका था। तो kosovo के अल्बेनियंस ने, एथनिक अल्बेनियंस ने कहा कि हमें हमारे पॉलिटिकल राइट्स दीजिए ताकि हम इकोनॉमी अपनी सुधार सकें, हमारे पास ज़्यादा ऑटोनॉमी आए। serbia ने इसे किस नज़र से देखा, serbia के लोगों ने और serbia के नेताओं ने, क्योंकि उस वक्त सब जगह की इकोनॉमी नीचे जा रही थी, तो serbia के लोगों ने कहा कि पूरे देश की खराब इकोनॉमी का कारण क्या है? अल्बेनियंस, जो ये kosovo से आ रहे हैं और हमारे जॉब्स, हमारी इकोनॉमी को ख़राब कर रहे हैं। तो serbia के लोगों ने अल्बेनियंस के खिलाफ एक क्रैकडाउन शुरू किया, यानी जब भी वहाँ कोई प्रोटेस्ट होता था, रैली हुई, ऑटोनॉमी की किसी ने बात करी, पॉलिटिकल राइट्स की बात करी, तो उसके बदले में आर्मी और पुलिस भेजकर उन्हें बुरी तरह से उन पर लाठीचार्ज किया जाने लगा। तो इस तरह की घटनाएं शुरू होती हैं लेट एटीज़ में, खास करके 86, 87 के बाद में। तो ये सारी शुरुआत हुई थी kosovo से और किस्सा ख़त्म भी होगा kosovo पर आकर, हम देखेंगे आगे।
तो ये kosovo में जब परेशानी शुरू होती है ना, तो यहाँ पे serbia का जो प्रेसिडेंट था उसने अपने एक बहुत ही पावरफुल नेता को, उसका जो राइट हैंड माना जाता था, उसे भेजा। उसका नाम था स्लोबोदान मिलोसेविच। तो स्लोबोदान मिलोसेविच को भेजा गया कि जाकर kosovo में शांति करो। इस व्यक्ति ने क्या करा, शांति तो बनाई नहीं, वहां पे जाके सर्ब्स को और ज़्यादा भड़काना शुरू कर दिया। उसने वहां के सर्ब लोगों को वही बोला जो वो सुनना चाहते थे, यानी सर्बियन नेशनलिज्म की बात। तो ये व्यक्ति सर्बियन नेशनलिज्म को हवा दे रहा था, उसे भड़का रहा था। इसका लक्ष्य ये था कि मैं सत्ता पे अपना कब्जा जमा लूँ। तो कुछ ही सालों में इसकी ये स्ट्रैटेजी सक्सेसफुल रही। तो सबसे पहले तो इसने अपने एलाइज यानी अपने साथियों को या फिर अपने पपेट्स को तीन जगह प्रेसिडेंट बनाकर बिठा दिया। पहला था वॉयवोदीना, जो कि एक ऑटोनॉमस प्रोविंस है kosovo, यहाँ पर भी इसने अपने एक पपेट, अपने एक साथी को प्रेसिडेंट बना दिया, और फिर montenegro. और फाइनली इस सब के बाद 89 में ये खुद serbia का प्रेसिडेंट बन जाता है, तो सोशलिस्ट रिपब्लिक ऑफ serbia. तो अब आप देखेंगे चार जो वोट हैं अब वो इस, इस व्यक्ति के पास आ गए हैं। किसके पास? स्लोबोदान मिलोसेविच के पास। तो इसने एक वोटिंग ब्लॉक बना दिया, क्योंकि serbia का ये खुद प्रेसिडेंट है, kosovo, montenegro और वॉयवोदीना, इन सभी के जो प्रेसिडेंट हैं वो किसके साथ हैं? मिलोसेविच के साथ, serbia के साथ। तो अब ये जो रोटेटिंग प्रेसिडेंसी का मामला था ना, तो पूरे देश की सरकार कैसे चलती थी, इन सभी फेडरल रिपब्लिक्स के नेता मिलकर बैठते थे और आपस में ये पॉलिसी के डिसीजन लेते थे। तो मिलोसेविच के पास अब इन, इन आठ में से चार वोट आ चुके हैं, तो ये एक वोटिंग ब्लॉक बन गया है। और मिलोसेविच ने इस वोटिंग ब्लॉक का इस्तेमाल करते हुए सत्ता पे अपना कब्जा और मजबूत करने का पूरा इरादा बना लिया था। इसकी कोशिश थी कि पावर को सेंट्रलाइज किया जाए, यानी ये जो फेडरल रिपब्लिक्स की ताकत है, स्टेट्स का अधिकार छीनकर केंद्र के पास ले लिया जाए, सेंटर के पास ज़्यादा पावर हो। और दूसरा, अल्बेनियंस के खिलाफ इसने अपना क्रैकडाउन और ज़्यादा बढ़ा दिया। तो अल्बेनिया में जो कुछ मजदूर हैं वो माइंस में धरना प्रदर्शन कर रहे थे, तो उन माइनर्स के खिलाफ आर्मी भेजी गई और उन माइनर्स में कुछ लोगों की मौत भी हो जाती है प्रोटेस्ट के दौरान। तो ये सब जो गतिविधियां हैं ये slovenia और croatia को बिल्कुल नहीं पसंद आई। slovenia और croatia थोड़े से शांति पसंद थे, आपने देखा वहाँ समृद्धि ज़्यादा है, उनका मानना था कि हमें अधिकार और ज़्यादा मिलने चाहिए, वो सेंट्रलाइजेशन के बिल्कुल खिलाफ थे। और अब वो मिलोसेविच की हरकतों के भी खिलाफ थे। मिलोसेविच को उन्होंने कहा कि ये कैसा क्रैकडाउन है, ये आप कैसे कर रहे हो कि अपने ही देश के लोगों के खिलाफ आर्मी भेजी जा रही है, उन्हें मारा जा रहा है, ये नहीं चलेगा। तो ये एक गतिरोध पैदा होता है इस सेंट्रल गवर्नमेंट में। और फोर्टीन्थ कांग्रेस बुलाई गई 1990 में जनवरी के महीने में। ये कांग्रेस क्या थी, देखिए हर साल कम्युनिस्ट जो हैं सारे इनकी मीटिंग होती थी। आपको याद होगा ये वन पार्टी स्टेट है, इन सभी रिपब्लिक में सरकार कम्युनिस्ट ही होती थी, ठीक है, सब में कम्युनिस्ट सरकारें हैं, तो सबके प्रतिनिधि आते थे, साल में एक बार मिलते थे। तो एक स्पेशल कांग्रेस बुलाई गई 1990 में, इसे कहा गया फोर्टीन्थ कांग्रेस। और यहाँ पे ये कांग्रेस पूरी तरह से फेल हो गई, क्योंकि जो वोटिंग ब्लॉक है ना, इसने कोई भी जो प्रस्ताव है वो पारित नहीं होने दिया। मिलोसेविच ने हर स्लोवेनियन और क्रोएशियन प्रस्ताव को ब्लॉक कर दिया अपने वोटिंग ब्लॉक का इस्तेमाल करते हुए। तो ऐसे में बहुत ही फ्रस्ट्रेशन बढ़ गई slovenia और क्रोएशियन, croatia की, और पहली बार ऐसा हुआ कि उनके डेलीगेट्स इस कांग्रेस से उठकर चल दिए, वो डेलीगेट्स वॉकआउट कर गए। तो ये वॉकआउट एक बहुत ही ऐतिहासिक घटना थी और इससे ये समझ में आ गया कि अब यूगोस्लाविया का एक साथ चल पाना बहुत मुश्किल है। इसके कुछ ही महीने में चुनाव होते हैं सारे सोशलिस्ट रिपब्लिक्स में, सबने अपने अपने चुनाव करवाए और पहली बार ये मल्टी पार्टी इलेक्शंस हैं। तो अभी तक तो कम्युनिस्ट सरकार थी, वन पार्टी स्टेट था, एक ही पार्टी होती है, लेकिन अब याद कीजिए 1989 पूरे ईस्टर्न europe में एक के बाद एक लगातार कम्युनिस्ट सरकारें गिर रही थी 89, 90 में। ऐसे समय में यहाँ पर भी चुनाव हुए, पूरे europe में चुनाव हो रहे थे, ईस्टर्न और सेंट्रल europe में, तो यहाँ पर भी चुनाव होते हैं, मल्टी पार्टी इलेक्शंस होते हैं और इन सभी चुनावों में ज़्यादातर जगह कम्युनिस्ट बहुत बुरी तरह हारते हैं और सत्ता किसके पास आ जाती है? ज़्यादातर सभी जगह नेशनलिस्ट पार्टीज़ के पास, जो अलग-अलग देश बनाना चाहते हैं, जो सर्बियन नेशनलिस्ट हैं, जो क्रोएशियन नेशनलिस्ट हैं, अब वो सत्ता में आएंगे। तो यहाँ से शुरुआत होती है balkans wars की। इस कांग्रेस के बाद में लड़ाई शुरू होगी। तो पहले हम बात करेंगे croatia और slovenia की। सबसे पहले इन दो जगहों पे लड़ाई शुरू होती है। तो croatia में चुनाव के बाद सत्ता में आते हैं फ्रान्यो टुडमान। इनका नाम एग्जैक्टली कैसे प्रोनाउंस होता है मुझे भी नहीं पता। तो फ्रान्यो टुडमान आते हैं सरकार में, और ये जो पुराना उस्ताशी ग्रुप था ना, जिसने genocide किया था सर्ब्स का, जो हिटलर के साथ मिला हुआ था, फासिज्म को फॉलो करता था, इटली और जर्मनी का सपोर्टर था, वो उस्तासी का जो झंडा था, उनका जो सिंबल है, वो ये फिर से लेकर आ गए। तो ये नेशनलिस्ट लीडर थे। तो ये जब सिंबल आया, खास करके ये चेकर्ड फ्लैग उन्होंने अपने झंडे पे ये चेकर्ड सिंबल लेकर आए, इससे जो croatia में रहने वाले सर्ब हैं, जो इन एरियाज़ में रहते थे, ये पूरा इलाका सर्ब मेजॉरिटी है, यहाँ के रहने वाले सर्ब्स को बहुत ज़्यादा गुस्सा आया। तो ये ऐसी ऐसी बातें कहते थे रैलीज़ में कि मैं croatia को serbia से बचाऊंगा, यानी ये जो मिलोसोविच कर रहा है kosovo में, इस तरह की हरकत मैं croatia के लोगों के साथ नहीं होने दूंगा, तो जब तक है जान तब तक मैं बचाऊंगा croatia के लोगों को। तो croatia के जो सर्ब्स हैं वो इसकी बातों से काफ़ी नाराज़ हो गए। उन्होंने कहा कि ये तो तानाशाही है, उन्हें वो नाइन उन्नीस सौ पैंतालीस का जो genocide था वो याद आ गया, वो उसे भूले नहीं थे और उस genocide की यादों ने उन्हें सड़कों पे उतरने पे मजबूर कर दिया। उन्होंने रोड्स को ब्लॉकेड किया और कई इलाकों में पूरी तरह से अपने आप को ऑटोनॉमस, आज़ाद घोषित कर दिया। तो ये वाला इलाका, खास करके जो ये क्निन नाम का जो शहर है, यहाँ पे इन्होंने पूरा एरिया ब्लॉकेड करके अपने आप को एक ऑटोनॉमस प्रोविंस की तरह घोषित कर दिया और कहा कि हम तो serbia के साथ रहेंगे, हम अलग croatia देश के साथ कभी नहीं जाने वाले। और ऐसे में जो यूगोस्लाविया की आर्मी है, यानी जो पूरे देश की आर्मी है, जो croatia की भी आर्मी है, उस आर्मी ने किसका सपोर्ट किया? इनका, सर्ब, सर्ब्स का सपोर्ट किया। तो आर्मी का यहाँ पे दायित्व क्या बनता था कि जो सरकार के खिलाफ जो प्रदर्शन कर रहे हैं, जिन्होंने सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है, उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। लेकिन आर्मी ने ऐसा कुछ नहीं किया। आर्मी ने उल्टा इन लोगों का सपोर्ट किया। किसका? सर्बियंस का। और इस आर्मी के सपोर्ट से ही इन्होंने कई कई एरिया पे अपना कब्जा जमा लिया। तो ये पूरा जो लाल रंग में आपको एरिया दिख रहा है, ये कुछ ही महीनों में सर्बियंस के पास था, एथनिक सर्ब जो croatia में रहते हैं, ठीक है।
और slovenia में भी आज़ादी की मांग उठने लग गई थी। तो ऐसे में सबसे पहले रेफरेंडम होता है slovenia में। रेफरेंडम का क्या मतलब है कि आज़ादी के लिए वोट डलवाया गया, लोगों से पूछा कि आप क्या चाहते हो, जनता से वोट डलवाए गए कि आज़ादी चाहिए या फिर yugoslavia के साथ रहना है। तो दिसंबर 1990 में सबसे पहले slovenia में रेफरेंडम होता है और कुछ ही महीनों बाद croatia में भी रेफरेंडम होता है। दोनों जगह जनता ने आज़ादी के लिए वोट डाला और इसी तरह से जून 1991 में दोनों देशों ने एक साथ एक ही दिन yugoslavia से अलग होने की घोषणा कर दी। दोनों ने अपने आप को इंडिपेंडेंट घोषित कर दिया, slovenia और croatia ने। लेकिन जैसे ही ये घोषणा होती है तो जो serbia बेलग्रेड वाला जो इलाका है जहाँ पे पूरे yugoslavia का कैपिटल है, वहाँ पे सरकार है, ज़्यादातर सर्ब्स हैं सरकार में, वो इससे गुस्सा हो गए, मिलोसविच इससे नाराज़ हो गया। तो उन लोगों ने युगोस्लावियन आर्मी को भेजा slovenia के खिलाफ, slovenia पे अटैक करने के लिए। लेकिन slovenia की जो खुद की आर्मी थी उन्होंने अपनी मिलिशियाज डेवलप करी थी, तो उन मिलिशियाज ने एक छोटी सी लड़ाई में 10 दिन के अंदर अंदर yugoslavia की राष्ट्रीय आर्मी को हरा दिया। slovenia पहला देश माना जाता है जिसे आज़ादी मिली, क्योंकि slovenia बिना ज़्यादा खून खराबे के आराम से आज़ाद हो गया और yugoslavia की जो केंद्र सरकार थी उसने भी मान लिया कि हाँ ठीक है, slovenia अब आज़ाद हो चुका है, उसे जाने दो, ठीक है, अब हम कुछ नहीं कर सकते। slovenia की आज़ादी के बाद और जब croatia और सर्ब्स के बीच में लड़ाई चल रही थी, क्रोएशियन सर्ब्स के बीच में, ऐसे में europe के दूसरे देश हैं वो थोड़े चिंतित हो गए और उन्होंने एक शांति वार्ता बुलाई हेग नाम की जगह पे, हेग नाम का जो शहर है वहाँ पे। और ये कॉन्फ्रेंस फेल हुई क्योंकि मिलोसोविच, मिलोसोविच जो कि serbia का प्रेसिडेंट था इस वक्त, serbia का प्रेसिडेंट बन चुका था, मिलोसोविच ने इस बात को मानने से मना कर दिया कि दूसरे सभी देश yugoslavia से अलग हो जाएंगे। वो चाहता नहीं था कि yugoslavia अलग-अलग टुकड़ों में बढ़ जाए, उसका मानना था कि yugoslavia एक रहना चाहिए। slovenia की तो आज़ादी के लिए मान गए थे, लेकिन दूसरे सभी देश अलग हो जाएं ये अभी तक मंजूर नहीं था, तो इसीलिए ये वार्ता विफल हो गई। तो अब 1991 में आप देखिए slovenia अलग हो चुका है, croatia ने भी अपनी आज़ादी की घोषणा कर दी है। तो इक्यानवे में अब yugoslavia का नक्शा अब इतना बचा है। अब कौन-कौन से देश बचे? चार बचे हैं, bosnia हर्जेगोविना यहाँ पे है, montenegro, ये है serbia और ये है macedonia. तो अब सिर्फ ये वाले चार देश बचे हैं और साथ-साथ में दो ऑटोनॉमस प्रोविंसेस, वोइवोडीना और kosovo. तो जैसा मैंने आपको पिछली स्लाइड में बताया था कि yugoslavia की जो नेशनल आर्मी है उसका नाम क्या था, युगोस्लाव पीपल्स आर्मी, जिसे जे एन ए भी कहते हैं, क्योंकि yugoslavia में वाई को जे लिखा जाता है, हम उसे प्रोनाउंस वाई करते हैं लेकिन लिखा जाता है जे। तो देश की राष्ट्रीय आर्मी की मदद से croatia के जो सर्ब्स हैं वो croatia के कई शहरों पे अपना कब्जा जमा रहे थे। तो क्रोट लोग अपने ही देश में मेजॉरिटी में होते हुए भी इस लड़ाई में थोड़ा सा पिछड़ रहे थे। ये सब देख के macedonia को बहुत अजीब सा लगा। macedonia ने कहा कि ये जो उत्तर में लड़ाइयाँ चल रही है ये सब हमें नहीं चाहिए, अब इस देश में ज़्यादा कुछ रखा नहीं है, yugoslavia से अलग होने का वक्त आ गया। तो उन्होंने अपना एक रेफरेंडम कराया सितंबर 1991 में, और यहाँ पे ज़्यादातर लोगों ने आज़ादी के लिए वोट डाला और macedonia चुपचाप शांति से 1991 में अलग हो गया। तो macedonia में ज़्यादा लड़ाई नहीं होती है। तो अभी तक macedonia सबसे पहले slovenia, फिर croatia ने आज़ादी की घोषणा और अब macedonia. तो तीन तो अलग हो चुके हैं। तो आप देखिए यहाँ macedonia भी अलग हो गया और अब ये जो लाल रंग में एरिया है ये अब बचा है yugoslavia, ठीक है। और यहाँ पे चल रही है लड़ाई, इसीलिए इसमें कुछ एरिया सर्ब्स का जो एरिया है वो सब आपको पिंक या फिर रेड में दिखेगा। तो यहाँ पे अब चल रही है लड़ाई bosnia में। सबसे ज़्यादा खून खराबा इस bosnia के इलाके में ही हुआ। कारण क्योंकि bosnia में बहुत ज़्यादा मिक्सचर है, अलग अलग एथनिसिटीज़ के लोग हैं। तो bosnia में सबसे ज़्यादा मेजॉरिटी है मुस्लिम्स की, कई जगह ये आंकड़ा 43% है, कई जगह 50% है। आप रफली समझ लीजिए आधे लोग वहाँ के बोस्नियाक मुस्लिम्स थे। तो ये हैं एथनिकली बोस्नियाक लोग, धर्म है इनका इस्लाम। तो यहाँ पे जो ग्रीन कलर में आपको दिख रहा है ये सारा एरिया है बोस्नियाक मेजॉरिटी। फिर जो ब्लू में एरिया दिख रहा है वो है सर्ब मेजॉरिटी एरिया, तो 31% आबादी सर्ब है और 17% आबादी है क्रोट्स। क्रोट्स यहाँ पे ऑरेंज कलर में है। तो ये croatia से लगता हुआ इलाका है, इसलिए यहाँ पे क्रोट्स काफ़ी हैं। तो आप देखेंगे काफ़ी मिक्सचर है यहाँ, और इसीलिए कई बार bosnia को पूरे yugoslavia का माइक्रोकॉज्म भी कहा जाता है। माइक्रोकॉज्म का मतलब क्या है कि ये पूरे yugoslavia की जो देश की स्थिति है ना, उसको आप एक छोटे से एरिया में अगर देखना चाहते हैं तो आप bosnia को देख लीजिए। तो ये है माइक्रोकॉज्म। ओके, तो यहाँ पे लड़ाई बहुत खतरनाक तरीके से होती है। अक्टूबर 1991 में सबसे पहले क्रोट्स और बोस्नियाक मुस्लिम्स ने कहा कि हम भी bosnia को एक आज़ाद देश बना बनाना चाहते हैं, जैसा croatia और slovenia ने किया। लेकिन सर्ब्स ने इनका विरोध किया, क्योंकि देखिए सर्ब्स किसके साथ रहना चाहेंगे? serbia के साथ। वो तो ये चाहेंगे ना कि serbia, montenegro जहाँ पे हमारे हम पावर में हैं, हम उन्हीं के साथ रहें। तो बोस्नियन सर्ब जो थे असेंबली में, पार्लियामेंट में, वो सभी पार्लियामेंट को छोड़कर चले गए। उनका नेता था राडोवान कराडजिक। ये आगे जाके नाम बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इन्हें बाद में सज़ा हुई थी genocide के लिए। तो राडोवान कराडजिक के नेतृत्व में इन्होंने पार्लियामेंट छोड़ दी और जहाँ जहाँ पे सर्ब्स का कब्जा था, जहाँ पे इनका पॉपुलर पॉपुलेशन ज़्यादा थी, जहाँ ये मेजॉरिटी में थे, वहाँ पे उन्होंने एक ऑटोनॉमस रीजन की घोषणा कर दी कि अब हमारा भी अलग देश है। यानी सर्ब्स का croatia में तो लड़ाई चल ही रहा है, croatia में भी सर्ब लड़ रहे हैं, और अब इन्होंने bosnia में भी कह दिया कि bosnia में भी हम अपना अलग देश बनाएंगे, और इसका नाम इन्होंने रखा रिपब्लिका सर्पस्का। थोड़ा अजीब सा नाम है, ठीक है, S R P S K A, Srpska. और ये जनवरी उन्नीस सौ बानवे की बात है। तो अक्टूबर में तो ये पार्लियामेंट में इन्होंने कोशिश करी कि आज़ाद हो जाएं, और जनवरी आते आते यहाँ के सर्ब्स ने अपना एक अलग ऑटोनॉमस रीजन घोषित कर दिया है। और इसने क्या कहा, रिपब्लिका सर्पस्का के नेता ने क्या कहा, राडोवान कराडजिक ने, कि हम तो serbia और montenegro के साथ रहना चाहते हैं, bosnia को अलग होना है हो जाओ, लेकिन हम नहीं जुड़ेंगे bosnia के साथ। और जो बाकी के लोग थे bosnia के, bosnia में बाकी कौन बचा, क्रोट्स और मुस्लिम। तो इन लोगों ने एक रेफरेंडम कराया और इस रेफरेंडम में इन्होंने अपने आप को yugoslavia से अपने आप को आज़ाद घोषित कर दिया। ये होता है मार्च उन्नीस सौ बानवे में।
और बॉस्नियन सर्ब्स ने इस वोट में हिस्सा नहीं लिया। तो ऑब्वियसली बात है, जब जो विरोधी हैं वो वोट में हिस्सा ही नहीं लेंगे तो तो मेजॉरिटी 80-90% लोग आज़ादी के लिए ही वोट डालेंगे, है ना। तो ऐसा होता है इस रेफरेंडम में। और इसी के साथ bosnia भी अब एक अलग इंडिपेंडेंट देश अपने आप को घोषित कर चुका है। और जैसे ही ये घोषणाएं होती है तो इनके बीच में लड़ाई छिड़ गई। एक और तो ये है रिपब्लिका सर्पस्का और दूसरी तरफ कौन है, क्रोट्स और मुस्लिम। तो ये अप्रैल 1992 में ये लड़ाई शुरू होती है और लगभग 95 के एंड में जाकर, 96-95 के एंड में जाकर ये लड़ाई बंद होगी। और ये 4 साल का जो पीरियड है bosnia की लड़ाई का, ये सबसे खतरनाक रहा। इतनी ज़्यादा एथनिक क्लेंजिंग, इतने ज़्यादा genocide कहीं नहीं हुए जितने bosnia में हुए हैं पूरे बाल्कन वॉर्स में। तो क्रोएशियंस और बॉस्नियंस पहले तो देखिए साथ में थे, लेकिन बाद में इनमें भी फूट पड़ गई। क्रोएशियंस ने सोचा कि क्यों ना हम अपना इलाका एक अलग बना लें, तो क्रोएशियंस बॉस्नियन से लड़ने लग गए और साथ साथ में सर्ब से तो लड़ ही रहे थे। इस लड़ाई में सोल्जर्स के साथ साथ सिविलियंस को भी टारगेट किया गया। तो ये बहुत ही ब्रूटल war था। इस फोटो में देखिए एक सोल्जर है जो ज़मीन पे लेटे हुए सिविलियंस हैं, उसके आगे गिड़गिड़ा रहे हैं, लेकिन उन्हें भी ये लात मार रहा है। तो ऐसे सीन बहुत ही आम थे बाल्कन वॉर्स में। और ऐसी घटनाओं के कारण ही europe के जो देश हैं, यूरोपियन यूनियन अपने आप को ह्यूमन राइट्स में बहुत अग्रणी मानता है। तो europe ने जब देखा कि europe की धरती पे ऐसा हो रहा है, कहाँ तो हम पूरी दुनिया में डेमोक्रेसी और ह्यूमन राइट्स का प्रचार करते फिरते हैं और हमारे अपने कॉन्टिनेंट पे हम इन चीज़ों को नहीं रोक पा रहे हैं, तो यूरोपियन यूनियन काफ़ी सचेत हो गया और इस bosnia की लड़ाई में नेटो ने अपना हस्तक्षेप किया। bosnia के युद्ध की एक और महत्वपूर्ण घटना है sarajevo की घेराबंदी, सीज ऑफ sarajevo, जो कि 4 साल तक चलती है। तो sarajevo कैपिटल है, ये किसके कब्जे में था? ये था बॉस्नियंस के कब्जे में, ठीक है। तो बॉस्नियाक्स के कब्जे में था शहर और उसके चारों ओर किसने घेर लिया उन्हें? सर्ब्स ने, और उन्होंने लगातार पहाड़ों से उस पर बम बरसाए। तो ये है sarajevo कैपिटल bosnia का, और इन पहाड़ों के ऊपर उन्होंने अपनी आर्टिलरी स्थापित कर दी और लगातार दिन भर शहर पे बमबारी करते रहते थे और sarajevo की हालत बहुत ही ख़राब हो गई। लेकिन लगातार 4 साल तक बमबारी झेलने के बावजूद भी sarajevo बॉस्नियंस के पास ही रहा, सर्बियंस के हाथ में नहीं गया। यहाँ पे पूरे टाइम स्नाइपर बैठे रहते थे पहाड़ों पे और गली में अगर कोई भी बाहर निकल कर आता था तो उसे शूट कर दिया जाता था। तो लोगों के लिए अपनी दिनचर्या पूरी करना भी एक बहुत बड़ा जोखिम भरा काम था। अगर कोई स्कूल जा रहा है बच्चा, कोई दुकान पे राशन खरीदने जा रहा है, उसे भी स्नाइपर्स गोली मार देते थे। तो इसीलिए सीज ऑफ sarajevo बहुत ही ब्रूटल थी। यहाँ पे कई सिविलियंस मारे गए। और इस सीज में सर्बियंस का साथ किसने दिया? तो देखिए जैसे croatia में सर्ब्स का साथ दिया था ना आर्मी ने, जे एन ए, नेशनल आर्मी, वैसे ही आर्मी यहाँ पे सर्ब्स की मदद करने आई है। तो जो bosnia के सर्ब हैं वो लड़ रहे हैं बॉस्नियाक्स से, बॉस्नियंस से, और उनकी सहायता कौन कर रहा है? आर्मी।
तो स्थिति जब बिगड़ गई तो कुछ समय बाद यूनाइटेड नेशंस ने अपनी पीस कीपिंग फोर्सेस भेजी और पूरे यूगोस्लाविया पे और bosnia पे एक आर्म्स एम्बार्गो घोषित किया गया। आर्म्स एम्बार्गो का मतलब है कि दुनिया का कोई भी देश, कोई भी कंपनी bosnia में हथियारों की सप्लाई नहीं कर सकता। कोई भी bosnia की ना तो सरकार को हथियार बेच सकता है, ना ही विरोधियों को, रेबल्स को, ना सर्ब्स को, किसी को नहीं, ठीक है। तो ये बैन कर दिया गया। आर्म्स एम्बार्गो लग, हमेशा पहला स्टेप होता है जब भी किसी देश पे दबाव बनाने की कोशिश करी जाती है यूएन द्वारा या फिर यूएस, नेटो, तो ये सबसे पहले आर्म्स एम्बार्गो लागू कर देते हैं, ठीक है। तो अब किसी भी तरफ हथियार की सप्लाई बंद हो गई थी, लेकिन फिर भी हथियार स्मगल करके लाए जाते थे। हंगरी से हथियार स्मगल करके लाए गए, croatia वगैरह से सर्ब, serbia की जो आर-, आर्मीज़ हैं वो हथियार स्मगल करके ले आती थी। और इस bosnia की लड़ाई में एथनिक क्लेंजिंग करी गई। पूरे पूरे इलाके की, पूरा एक डिस्ट्रिक्ट या फिर पूरा एक बहुत बड़ा शहर एथनिकली क्लेंस कर दिया गया, जिससे कि भविष्य में जो टेरिटरी है उस पर हम अच्छे से क्लेम अपना कर सकें। देखिए, अगर ये एक शहर है, ठीक है, इस शहर में मैं ये ब्लॉक्स बना रहा हूँ। मान लीजिए कि ये है sarajevo नाम का शहर है, ठीक है, जहाँ पे सीज चल रही है, हमने देखा ही है। तो ये है sarajevo. sarajevo में कौन रहता है? बॉस्नियंस, ठीक है, बॉस्नियंस मुस्लिम्स रह रहे हैं। तो ये एरिया है बॉस्नियंस का पूरा, मेजॉरिटी यहाँ पे बॉस्नियंस है, ओके। लेकिन कुछ एरिया में मान लीजिए सर्ब्स रहते हैं, ठीक है, दो ब्लॉक सर्ब के हैं, दो क्रोएशियंस के हैं। तो जो बॉस्नियंस हैं वो इस शहर से सर्ब्स को और क्रोएशियंस को हटा देंगे, क्रोट्स को हटा देंगे, ताकि आगे लड़ाई जब खत्म होगी तब ये पूरे शहर को क्लेम कर सकते हैं। ये कह सकते हैं कि ये पूरा शहर बॉस्नियंस का है, ये पूरी तरह से बॉस्नियंस के कब्जे में रहना चाहिए। तो कल को यहाँ पे सर्ब और क्रोएश क्रोट्स ये क्लेम नहीं कर सकते कि यहाँ तो हम भी रहते थे और हमारा भी यहाँ पे हक है। तो इस तरह की स्थिति भविष्य में ना आए, इसलिए एथनिक क्लेंजिंग करी गई। अब एथनिक क्लेंजिंग के कई तरीके हैं, या तो आप वहाँ से लोगों को भगा दीजिए, तो जैसे देखिए कई सिटी के ब्लॉक्स के ब्लॉक्स पूरे खाली करा दिए गए, लगातार उन पर बमबारी कीजिए एक एरिया पे, तो उससे पूरा ब्लॉक खाली हो जाएगा। तो ये भी एक तरीका था। और दूसरा तरीका था लोगों को मार देना। तो ये बहुत सारी वहाँ पे मास ग्रेव्स हमें मिली हैं bosnia में, जहाँ पे इस तरह की एथनिक क्लेंजिंग करी गई। अब आगे जाकर उनका डीएनए टेस्ट किया जा रहा है ताकि पता चले ये कौन लोग थे, किसके रिश्तेदार थे, कौन सी एथनिसिटी के हैं, क्योंकि आज भी कई बार 21वीं सदी में ये लड़ाई ख़त्म होने के 20 साल बाद भी कई जगह मास ग्रेव्स हमें मिल जाती हैं। तो एथनिक क्लेंजिंग का मतलब जैसा मैंने आपको समझाया, forced removal of ethnic group, ज़बरदस्ती किसी को हटा देना। तो पहले तो ये ऑप्शन दिया जाता है कि आप घर बार छोड़ के अपना सामान पैक करिए और चले जाइए। तो जैसे देखिए क्रोट्स को कहाँ से निकाला गया, वुकोवार नाम का एक शहर था, यहाँ पे भी बहुत लंबी सीज चली थी। वुकोवार croatia का शहर है, यहाँ पे किसने हमला किया, सर्ब्स ने, जो croatia के सर्ब्स हैं, और उन्होंने वहाँ से क्रोट्स को निकाल दिया। वुकोवार बहुत इंपॉर्टेंट शहर था croatia के लिए और यहाँ पे ये हार गए थे। फिर देखिए सर्ब्स ने क्राइनिया नाम के शहर में भी क्रोट्स को वहाँ से भगा दिया। तो ये देखिए ट्रैक्टर्स पे सब अपना सामान बांध कर ट्रकों में सामान लेकर ये जा रहे हैं।
तो ये होती है एथनिक क्लेंजिंग। इससे आप एक एरिया को एथनिकली एक होमोजेनस एरिया बना देते हैं। तो अगर वहाँ पे, अब यहाँ पे कौन बचेगा, यहाँ पे सिर्फ सर्ब्स रहेंगे ना इस शहर में, तो कल को लड़ाई अगर बंद हो जाती है तो सर्ब्स का ये शहर हो जाएगा पूरी तरह से, उनके एरिया में आ जाएगा। तो इससे ये कोशिश करी जाती है कि किसी एक एरिया में एक एथनिसिटी का परसेंटेज बढ़ा दिया जाए। यहाँ पे एक और उदाहरण देखिए, ये एक फ़ोटो है अल्बेनियंस को kosovo से जब निकाला गया था, ये 1999 है, अभी हम इस युद्ध पे पहुँचे नहीं हैं, आगे आएंगे, लेकिन ये भी एक एग्जाम्पल है कि सर्ब्स ने यहाँ पे अल्बेनियंस को निकाल दिया। तो आप देखेंगे कई जगह सर्ब्स ने आगे बढ़कर ये एथनिक क्लेंजिंग करी, लेकिन बाद में जब croatia की आर्मी इनके ऊपर हावी हो गई तो इन्होंने भी सर्ब्स की एथनिक क्लेंजिंग करी थी। तो हर तरफ से, हर एथनिसिटी के लोगों की तरफ से यहाँ पे war क्राइम्स कमिट किए गए। bosnia की इस लड़ाई में एक और महत्वपूर्ण घटना है, स्रेब्रेनित्सा नाम के शहर में नरसंहार किया गया। तो यहाँ का जो genocide है इसे स्रेब्रेनित्सा genocide कहते हैं। ये हुआ था जुलाई 1995 में, और ये जो गांव है इसे यूनाइटेड नेशंस ने अपनी प्रोटेक्शन दी थी। जो यूएन के पीस कीपर थे उन्होंने गांव के लोगों से वादा किया था कि हम यहाँ पे बैठे हैं, आपको कोई कुछ नहीं होने देगा। तो जो आसपास के जो मुस्लिम थे, जो बॉस्नियाक्स थे, वो भी आकर वहाँ पर रहने लग गए थे। देखिए हमेशा हर लड़ाई में कुछ एरिया को प्रोटेक्टेड एरिया घोषित कर देते हैं, ठीक है। प्रोटेक्टेड एरिया का क्या मतलब है, जैसे लड़ाई चल रही है इतने बड़े एरिया में, तो दोनों जो लड़ाई करने वाली पार्टीज़ हैं दोनों आपस में तय कर लेंगे कि ये एरिया प्रोटेक्टेड एरिया है, तो यहाँ पे सिविलियंस जाके छुप सकते हैं, यहाँ पे कोई आर्टिलरी फायरिंग नहीं होगी, गोले नहीं बरसाए जाएंगे, सिविलियंस पे हमला नहीं होगा, ठीक है। इसका एक और उदाहरण याद कीजिए, अगर आपने मेरा श्रीलंका सिविल war का वीडियो देखा है तो वहाँ पे भी किलिनोची में ऐसा एक प्रोटेक्टेड एरिया बनाया गया था, लेकिन जो एल टी टी के रेबल्स हैं उन्होंने कहा था कि श्रीलंका की आर्मी ने किलिनोची में वहाँ पर भी हमला किया, प्रोटेक्टेड एरिया में, स्कूल्स में। तो दूसरी ओर श्रीलंका की आर्मी ने क्या कहा कि इन प्रोटेक्टेड एरियाज़ का फ़ायदा उठाकर एल टी टी के जो लोग हैं वो स्कूलों से हम पे हमला कर रहे हैं, स्कूलों में जाके छुप जाते हैं। तो ऐसी ही कुछ बातें यहाँ पे भी हुई। यहाँ पे भी जो सर्ब्स हैं वो कहते थे कि ये जो प्रोटेक्टेड एरिया है यहाँ पे जो लड़ाई लड़ने वाले लोग हैं, मिलिशियाज, वो जाके छुप जाते हैं और यहाँ पे सिविलियंस ही नहीं मिलिट्री के लोग भी छुपे हुए हैं। तो ऐसे ही कारणों से कई जगह पे ऐसे मैसेकर्स हुए। तो ये सबसे बड़ा उदाहरण है उसका, यहाँ पे 8000 बॉस्नियाक मुस्लिम्स को मार दिया गया सर्पस्का की आर्मी के द्वारा। और इसके लिए बाद में राडोवान काराडजिक, जो कि bosnia में सर्ब्स के नेता थे, उन्हें उनके खिलाफ मुकदमा चलाया गया और 2016 में पिछले साल ही उनको इसकी सज़ा हुई है और इनके ऊपर आरोप लगा था genocide का, जो साबित हो गया। स्रेब्रेनित्सा genocide के लिए इन्हें सज़ा हुई है, क्राइम्स अगेंस्ट ह्यूमैनिटी और भी कई सारे आरोप हैं इन पे। और ये सारे केसेस कहाँ पे चलते हैं? हेग में एक स्पेशल कोर्ट बनाया यूनाइटेड नेशंस ने और इसका नाम है international criminal tribunal for the former Yugoslavia. ये बिल्कुल अलग है, इसका आईसीजे से कोई लेना देना नहीं है, ये एक अलग ही ट्रिब्यूनल बनाया गया है यूनाइटेड नेशंस द्वारा, ध्यान रखना। तो राडावन, राडोवान काराडजिक को यहाँ पे पिछले साल सज़ा दी गई, ये है राडोवान काराडजिक। और यहाँ पे इस स्रेब्रेनित्सा के मैसेकर में एक खास बात ये थी कि यहाँ पे यूनाइटेड नेशंस के पीस कीपर थे और वो थे डच। तो नेदरलैंड्स के ट्रूप्स थे यहाँ पे यूएन पीस कीपिंग फोर्सेस में, वो कुछ नहीं कर पाए। 8000 मुस्लिम लड़कों को और आदमियों को, यहाँ पे सिर्फ आदमी और लड़कों को पकड़ पकड़ के चुन चुन के मारा गया था, ठीक है, सर्ब्स के द्वारा। ये यहाँ की एक मास ग्रेव है स्रेब्रेनित्सा मैसेकर की। और उसके बाद ये एक बहुत फेमस कार्टून छपा था अखबारों में यूएन के लिए अनएबल, कि यूएन कुछ नहीं कर पाया। जैसे देखिए कछुआ उल्टा हो जाता है तो वो सीधा नहीं हो सकता, उसके शेल के अगर बल आप उसे रख दें तो बहुत मुश्किल है, तो कुछ नहीं कर पाया। तो ये एक यूएन के पीस कीपिंग फोर्सेस का हेलमेट है। इस स्रेब्रेनित्सा मैसेकर के बाद क्या होता है, नेटो ने अपने हवाई हमले बढ़ा दिए। तो अब नेटो इन्वॉल्व हो चुका था, ठीक है, लेकिन नेटो थोड़ी थोड़ी बमबारी कर रहा था। किसकी तरफ से? याद रखना, बॉस्नियाक्स की तरफ से, क्रोट्स की तरफ से। और किस पे बम बरसाए जा रहे थे? बम बरसाए जा रहे थे सर्ब्स पे। तो अब इस मैसेकर के बाद, स्रेब्रेनित्सा के बाद में नेटो ने अपनी बमबारी बहुत तेज़ कर दी और इतनी ज़्यादा एयर स्ट्राइक्स करी। तो यहाँ पे नेटो की बमबारी में भी कई सिविलियंस की मौत होती है। तो देखिए, लड़ाई में हमेशा कोई पूरी तरह से दूध का धुला नहीं होता है, हर हर तरफ से सिविलियंस की मौत होती है, चाहे कुछ भी कर लीजिए आप। तो नेटो की इस बमबारी में सर्ब्स के मिलिट्री ठिकानों पे, खास करके bosnia पे हमले करे गए, साथ साथ में serbia के अंदर भी हमले करे गए। और इस वक्त में ही croatia की जो आर्मी है, याद कीजिए वो croatia की आर्मी जो अपने ही इलाकों में हार रही थी, क्रोट्स मेजॉरिटी होते हुए भी हार रहे थे, अब इन्होंने अपनी आर्मी को फिर से तैयार किया तीन चार साल में। तो अब 95 में जाकर इन्होंने अपने एरिया से सारे सर्ब्स को भगा दिया, क्रोएशियन सर्ब्स को सारे ऑटोनॉमस रीजन जो उन्होंने घोषित कर रखे थे वहाँ से भगा दिया। और अब croatia की बारी थी, इन्होंने एथनिक क्लेंजिंग करी, इन्होंने क्रोट्स को, इन क्रोट्स ने वहाँ से सर्ब्स को भगाते हुए पूरे पूरे इलाके उनसे खाली करवा दिए। सिविलियंस के जो लड़ाई नहीं लड़ रहे उन्हें भी वहाँ से ज़बरदस्ती हटाया गया। तो ये एथनिक क्लेंजिंग है, इसमें कई सारे सर्बियंस भी मारे गए जो क्रोएशियन सर्ब्स थे। तो अब आप देखेंगे कि इस बमबारी के कारण, नेटो की बमबारी और croatia की आर्मी की जीत के कारण अब सर्ब्स थोड़े से दबाव में आ गए हैं। जो सर्ब हैं वो अभी तक जीतते आ रहे थे, लेकिन अब वो वार्ता के लिए तैयार हो गए। और इन क्रोएशियन और बॉस्नियाक सर्ब्स को मदद कौन कर रहा था? मिलोसोविच। याद है आपको? वही मिलोसोविच है ये जो serbia में राष्ट्रपति बन चुका था। तो मिलोसोविच जो कि अब yugoslavia का प्रेसिडेंट है, yugoslavia अभी भी एक देश है, ध्यान रखना, उससे कई सारे रिपब्लिक अलग हो चुके हैं। हाँ, अब उसका नाम थोड़ा सा चेंज हो गया था, फेडरल रिपब्लिक ऑफ yugoslavia कर दिया गया था, एफ आर yugoslavia. और उसमें बचे कौन से देश हैं? मुख्यतः serbia, serbia में kosovo और वॉयवोडीना शामिल हैं और montenegro. तो अब मेनली ये दो ही बचे थे। तो मिलोसोविच अब नेगोशिएशन के लिए तैयार हो गए और वार्ता के लिए उन्हें बुलाया गया अमेरिका में। तो अमेरिका में उन्होंने सबने अपने प्रतिनिधि भेजे और वहाँ पे डेटन नाम की एक जगह है ओहायो में, तो वहाँ पे ये अकॉर्ड साइन होते हैं, इसलिए इनका नाम है डेटन अकॉर्ड्स। तो उन्नीस सौ पंचानवे में ये डेटन अकॉर्ड साइन हुए। इसमें सबसे पहली चीज़ bosnia में सीज़ फायर, जो चार साल से भयंकर लड़ाई चल रही है, अब वो थम गई। यूएन ने अपना एम्बार्गो हटा दिया। तो यूएन ने हथियारों के साथ साथ ही दूसरी सप्लाईज भी बैन कर दी थी bosnia में, तो ये एम्बार्गो हटा दिया गया। और अब ये तय हुआ, पॉलिटिकल डिसीजन क्या निकला इस कॉन्फ्रेंस का, कि अब bosnia में दो अलग अलग एंटिटीज़ होंगी, पॉलिटिकल दो राष्ट्र होंगे और उन दोनों से मिलकर क्या बनेगा, bosnia हर्जेगोविना। तो आज का जो bosnia हर्जेगोविना है उसमें दो अलग अलग राष्ट्र हैं। पहला है bosnia हर्जेगोविना जो क्रोट्स और मुस्लिम्स पॉपुलेटेड है। तो ये जो light green sea green colour में आपको एरिया दिख रहा है, यहाँ पे मेनली क्रोट्स और मुस्लिम्स की पॉपुलेशन ज़्यादा थी, तो इसे बनाया गया bosnia हर्जेगोविना। और राडोवान काराडजिक द्वारा घोषित रिपब्लिका सर्पस्का, उसको अब ये बाउंड्री दे दी गई कि अब आप दोनों के बीच में एक ये सीज फायर लाइन है, ये बाउंड्री है आपकी, और अब आप दो अलग देश की तरह काम करेंगे। तो ये है रिपब्लिका सर्पस्का, इसमें मेजोरिटी कौन है, सर्ब, ठीक है। तो अब ये पॉलिटिकल सॉल्यूशन निकाला गया और इन दोनों से मिलकर क्या बनेगा, bosnia हर्जेगोविना। आज भी ये समझौता लागू है 20 साल बाद भी। और इन दोनों के बीच में एक और डिसीजन ये तय किया गया कि जो गवर्नमेंट है उसमें प्रेसिडेंट हमेशा रोटेटिंग रहेगी प्रेसिडेंसी। तो एक बार क्रोट बनेगा, फिर अगला प्रेसिडेंट बनेगा मुस्लिम बॉस्नियाक, और उसके बाद कौन बनेगा, अगला प्रेसिडेंट होगा वो है सर्ब। तो ये रोटेटिंग प्रेसिडेंसी का फंडा यहाँ भी दे दिया गया। और नेटो ने अपनी आर्मीज़ को भेजा, यानी यूएस, ब्रिटिश और फ्रेंच आर्मीज़ यहाँ पर आई ताकि इस समझौते को एनफोर्स किया जा सके, इस समझौते को कोई तोड़ ना दे, फिर से लड़ाई ना शुरू हो जाए, इसलिए इन तीनों देशों ने अपनी आर्मीज़ भेजी, नेटो ने अपनी आर्मीज़ भेजी bosnia में। तो अब हम कौन कौन से देशों को आज़ाद करवा चुके हैं यूगोस्लाविया से? पहला था slovenia, टेन डे war, ज़्यादा दिक्कत नहीं हुई। फिर था croatia, तो croatia में पहले तो यहाँ पे कौन से वाले एथनिसिटी के लोग थे जिन्होंने ऑटोनॉमी अपनी घोषित कर दी थी यहाँ पे और यहाँ पे, वो थे सर्ब्स। तो शुरू शुरू में तो सर्ब्स को बहुत सक्सेसफुल रहे वो, लेकिन 1995 आते आते croatia ने अपनी आर्मी फिर से तैयार करी और सर्ब्स को यहाँ से खदेड़ दिया और एथनिक क्लेंजिंग भी करी। फिर है bosnia, तो bosnia में चार साल से लड़ाई चली रही है, लेकिन अब bosnia में भी पॉलिटिकल सॉल्यूशन आ चुका है। macedonia कब का आज़ाद हो चुका है, 91 में, चुपचाप रेफरेंडम करा के शांति से अलग हो गया, कोई लड़ाई नहीं, कुछ नहीं। तो अब यूगोस्लाविया में कौन बचा है? यूगोस्लाविया में ये देश बचे हैं, montenegro, kosovo, serbia और वायवोदीना। तो अब ये बचा है यूगोस्लाविया। तो अब लड़ाई कहाँ पे आएगी? अगली लड़ाई होगी kosovo में। देखिए montenegro serbia का अच्छा दोस्त था, तो इन दोनों के बीच में कभी ज़्यादा तकलीफ थी नहीं। हालांकि मॉन्टीनीग्रिन्स जो हैं वो अलग एथनिसिटी के लोग हैं, लेकिन दोनों का धर्म सेम है, ईस्टर्न ऑर्थोडॉक्स है, और हिस्टोरिकली दोनों में अच्छा तालमेल था, इसीलिए इन दोनों में कोई लड़ाई होती नहीं है, ठीक है। तो ये दोनों एंड तक साथ रहे, 2006 में जाकर ये अलग होते हैं। और kosovo में अब तकलीफ शुरू होती है। kosovo में क्यों? क्योंकि kosovo का याद कीजिए एथनिक ब्रेकडाउन। kosovo में सबसे ज़्यादा कौन है? kosovo में है एल्बेनियंस। एथनिकली क्या है वो? एल्बेनियन। और धर्म क्या है उनका? इस्लाम। तो यहाँ पे मुस्लिम हैं बहुत ज़्यादा और उत्तर में बस पॉपुलेशन है सर्ब्स की, ठीक है। लेकिन ये टेरिटरी किसकी है? ये है ऑटोनॉमस प्रोविंस। तो ये एक राज्य की तरह है, serbia का ही हिस्सा है, अलग देश नहीं है kosovo, याद रखना। अभी तक kosovo अलग देश नहीं है, अभी तक ये ऑटोनॉमस प्रोविंस था। हाँ, इसे काफ़ी स्वायत्तता मिली हुई थी यूगोस्लाविया के समय में। इसे प्रेसिडेंसी के वहाँ पर भी एक प्रतिनिधि इनका भेजा जाता था, इसलिए आठ लोगों की जो वोटिंग होती थी वहाँ पे भी इसका एक वोट होता था। कैपिटल क्या है kosovo का? प्रिस्टीना।
और ये जो पूरा इलाका है यहाँ पे मेजॉरिटी है, ऑलमोस्ट 85 टू 90% आबादी है अल्बेनियन इस्लाम धर्म को फॉलो करने वाली। तो अब यहाँ पे लड़ाई शुरू होगी। kosovo में लड़ाई मेनली 98 और 99 में हुई थी, लेकिन परेशानी यहाँ 91 से ही शुरू हो गई थी। 91 में kosovo लिबरेशन आर्मी नाम का एक संगठन आया जिसने यूगोस्लाविया की सरकार के खिलाफ एक जंग छेड़ दी। तो इसके नाम से ही आपको समझ में आ गया होगा, लिबरेशन आर्मी इंसर्जेंट ग्रुप है, छापामार युद्ध करेगा, गुरिल्ला वॉरफेयर इस्तेमाल करेगा। तो गुरिल्ला वॉरफेयर की टैक्टिक्स को ये इस्तेमाल करते हुए 7-8 साल तक इन्होंने ये लड़ाई जारी रखी, लेकिन बहुत बड़े स्केल पर लड़ाई नहीं थी। लेकिन 90 के दशक में ही serbia, serbia के लोग जो हैं, सर्ब्स हैं, यूगोस्लाविया की सरकार है, उसने एक नीति अपनाई, उसने एथनिक क्लेंजिंग करने की कोशिश करी। अब देखिए 90% आबादी अल्बेनियंस है, मुस्लिम है, उसको आप कैसे हटाएंगे? सबसे पहले उन्हें नौकरियों से निकाला गया, तो कई सारे अल्बेनियंस को सरकारी नौकरियों से निकाल दिया, बच्चों को स्कूल में एडमिशन्स नहीं दिए गए। उससे ये कोशिश करी गई कि ये लोग अपने आप kosovo छोड़कर चले जाएं, और ऐसा जब नहीं हुआ तो उनके खिलाफ क्रैकडाउन्स हुए, वहाँ से उन्हें ज़बरदस्ती हटाया गया। ऐसे में 10,000 अल्बेनियंस को मार दिया सर्ब्स ने। तो ये सर्ब लोगों ने 10,000 अल्बेनियंस को मारा और 40% तक kosovo की आबादी kosovo छोड़कर चली गई। ये रेफ्यूजीज़ हैं, मेनली रेफ्यूजीज़ macedonia गए, और बाद में जो ये, अ, यहाँ से जो रेफ्यूजीज़ आए थे और के एल ए के मेंबर्स भी कई सारे macedonia में जाके छुप गए। तो 2001 में इन्होंने macedonia की सरकार के खिलाफ लड़ाई छेड़ दी। वहाँ पे उन्होंने कोशिश करी थी कि यहाँ पे एक ऑटोनॉमस प्रोविंस बना लें, लेकिन macedonia ने इन्हें हरा दिया यहाँ पे इस लड़ाई में। अल्बेनिया में गए, ये अल्बेनियंस थे एथनिकली, तो यहाँ के लोगों से तो इनकी अच्छी बनती थी, तो अल्बेनिया में गए और montenegro में भी। तो बहुत बड़ा रेफ्यूजी क्राइसिस शुरू हो गया, kosovo से कई सारे रेफ्यूजीज निकल कर आए। तो के एल ए ने इसके खिलाफ अपने अटैक्स बढ़ाने शुरू किए। जब ये एथनिक क्लेंजिंग शुरू होती है, सर्ब, सर्ब्स का क्रैकडाउन बढ़ता है, इसके खिलाफ के एल ए ने अपने अटैक्स उन्नीस सौ अंठानवे में बहुत ज़्यादा बढ़ा दिए, बहुत ज़्यादा बमबारी करनी शुरू करी, स्नाइपर्स गोली, गोलियां चलाते थे बिल्डिंग से बैठ कर, जो, जो भी नीचे सड़क पर जा रहा है उसे मार दिया जाता था कभी भी। ऐसे हालात में मिलोसेविच ने अपना क्रैकडाउन और ज़्यादा बढ़ा दिया, उसने और ज़्यादा आर्मी भेजनी शुरू करी और के एल ए के मेंबर्स को चुन चुन के मारा गया। तो 2000 के एल ए मेंबर्स को उसने उन्नीस सौ अंठानवे में मार दिया। अब आप यहाँ पे नेटो और अमेरिका का खेल देखिए। अमेरिका ने 1991 में के एल ए को एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन का दर्जा दिया था, ठीक है। उनका मानना था कि ये आतंकवादी हैं और अमेरिका की सरकार कहती है कि हम आतंकवादियों से कभी कोई बातचीत नहीं करते, कोई लेना देना नहीं रखते हैं। लेकिन 98 में के एल ए के सपोर्ट में अमेरिका ने kosovo पे बम गिराने शुरू करे। serbia की जो सरकार है, यूगोस्लाविया की सरकार है, सर्बियंस के जो ठिकाने हैं उन पे बम बरसाने शुरू करे और इन एयर स्ट्राइक्स ने सर्बियंस की हालत बहुत ख़राब कर दी। मिलोसोविच की जो सरकार थी वो फिर से शांति वार्ता के लिए तैयार हो गई, नेगोशिएशंस के लिए वो लोग मान गए। तो अब यहाँ पे आप देखेंगे आपको इससे पैरेलल्स मिलेंगे सीरिया में। सीरिया में भी अमेरिका ने यही किया है। आप यूगोस्लाविया के war को अगर कंपेयर करेंगे तो अमेरिका अब 21वीं सदी में हर जगह यही करता है। पहले वहाँ पे वो या तो एम्बार्गो लगाएंगे, जैसे उन्होंने सीरिया के साथ भी किया, एम्बार्गो लगा दीजिए। फिर उसके बाद ये मॉडरेट टेररिस्ट ग्रुप ढूंढेंगे, मॉडरेट्स को सपोर्ट करने की कोशिश करेंगे। पहले कहेंगे यही आतंकवादी हैं, फिर कहेंगे मॉडरेट्स हैं, उन्हें हम हथियार सप्लाई करेंगे, हम अपनी सेना नहीं भेजेंगे लेकिन हवाई जहाज़ से एयर स्ट्राइक्स करेंगे। तो अभी भी सीरिया में, इराक में आइसिस के खिलाफ यहाँ सभी जगह अमेरिका नेटो कोएलिशन बनाकर बमबारी कर रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो मिलोसोविच अब नेगोशिएशन के लिए तैयार हो जाते हैं ऐसी बमबारी के बाद। देखिए ये एक सीन है, लगातार बम गिराए गए serbia के शहरों पे, तो उससे मिलोसोविच की जो सरकार है उसे बहुत नुकसान हुआ था। तो इस पीस एग्रीमेंट में क्या डिसाइड हुआ? पहली चीज़, यूगोस्लाविया की जो आर्मी है यानी मिलोसोविच की आर्मी है वो kosovo को छोड़ देगी और वहाँ पे अब एक यूएन पीस कीपिंग फोर्स बिठाई जाएगी। और यूएन पीस कीपिंग फोर्स फिर से देख लीजिए, यहाँ फ्रांस, इटली, जर्मनी, ब्रिटिश और यूएस, इन सबको एक एक सेक्टर दे दिए गए, बांट दिया गया। तो ये यूएन पीस कीपिंग फोर्स यहाँ रहेगी ताकि इस शांति समझौते का उल्लंघन ना हो। और इसी पीस एग्रीमेंट में ये भी डिसाइड किया कि kosovo को फिर से स्वायत्तता दी जाएगी, अच्छी खासी स्वायत्तता दी जाएगी। एग्जैक्ट वर्ड थे सब्सटैंशियल ऑटोनॉमी फॉर kosovo, ये शब्द थे उस पीस एग्रीमेंट में। तो kosovo ने 1999 से क्या मान लिया कि भाई इस पीस एग्रीमेंट ने हमें तो हमारी आज़ादी दे दी है। सब्सटैंशियल ऑटोनॉमी का मतलब इन्होंने यही समझा, इनका इंटरप्रिटेशन ये था कि अब हमें आज़ादी मिल चुकी है। तो जो रेफ्यूजीज़ गए थे वो वापस अब kosovo में आके बसने लगे और 2008 में ऑफिशियली kosovo की असेंबली ने अपने आप को आज़ाद घोषित कर दिया। तो ऑटोनॉमी तो इनके पास 99 से है, लेकिन serbia क्या मानता है? serbia का तो मानना है कि kosovo आज भी हमारा ही एक हिस्सा है, लेकिन 2008 में kosovo ने अपने आप को इंडिपेंडेंट घोषित कर दिया और 2016 तक लगभग 110 देश kosovo की आज़ादी को मान चुके हैं, रिकग्निशन दे चुके हैं कि हाँ kosovo एक इंडिपेंडेंट देश है और उससे उन्होंने डिप्लोमेटिक रिलेशन स्थापित कर लिए हैं। आप मुझे यहाँ पे कमेंट सेक्शन में ये बताइए कि क्या भारत ने kosovo के साथ अपने डिप्लोमेटिक रिलेशंस एस्टैब्लिश किए हैं और क्या kosovo यूएन रिकग्नाइज्ड देश है या नहीं, ये आपको मुझे बताना है। थोड़ा आप भी सर्च कीजिए, टॉपिक्स के बारे में जानिए, दो चार नई चीज़ें आपको ही सीखने को मिलेगी। तो इसी के साथ balkans wars हमारे ख़त्म हो जाते हैं। 10 साल की ये लड़ाई है, 91 से लेकर लगभग 99 2000 तक ये लड़ाई चली। अब इसका एक रिकैप कर लीजिए शॉर्ट में। तो slovenia सबसे पहले आज़ाद होता है 91 में, 10 डे war, ज़्यादा लंबी लड़ाई नहीं है। croatia 91 में उसने अपनी आज़ादी की घोषणा करी। macedonia चुपके से निकल गया 91 में। bosnia, बहुत ही खतरनाक लड़ाई हुई bosnia में 5 साल तक, 4-5 साल तक, और 96 में जाके फाइनली यहाँ पे शांति समझौता होता है पीस डेटन अकॉर्ड्स के through. Federal Republic of Yugoslavia 1992, ये कौन सा नया देश आ गया भाई? तो देखिए अब जब इतने सारे देश अलग हो चुके हैं ना, तो वो पुराना सोशल फेडरल रिपब्लिक वो नहीं रहा है, सोशलिस्ट फेडरल रिपब्लिक नहीं रहा है। अब इस देश का नाम मिलोसोविच ने बदल दिया। मिलोसोविच ने कहा कि अब इसका नाम होगा फेडरल रिपब्लिक ऑफ yugoslavia. अब हम सोशलिस्ट नहीं हैं, सरकार बदल चुकी है वहाँ पे, पूरे दुनिया में कम्युनिज्म खत्म हो रहा था, यूएसएसआर का भी पतन हो चुका है, तो अब यहाँ पे भी एक फेडरल रिपब्लिक बन गया था, एफ आर yugoslavia नाम इस देश को दिया गया। इसमें थे कौन? मुख्यतः serbia और montenegro. तो 2003 में इन दोनों ने फिर से अपना नाम चेंज किया और नाम क्या रख दिया, serbia और montenegro, इस देश का नाम रखा गया 2003 में। montenegro जो कि अभी तक serbia का साथ दे रहा था, उसे भी 2006 में लगा कि अब मुझे अलग हो जाना चाहिए, तो वहाँ पे भी एक रेफरेंडम होता है और montenegro serbia से अलग हो गया। तो 2006 में यहाँ पे कोई लड़ाई नहीं हुई, ये लोग शांति के साथ अलग हो गए 2006 में। और फाइनली kosovo, तो kosovo को 1999 में ऑटोनॉमी दे दी गई थी, सब्सटैंशियल ऑटोनॉमी, लेकिन 2008 में इन्होंने अपने आप को आज़ाद घोषित कर दिया। अब ऐसा लगता है, कई सारे एनालिस्ट कहते हैं कि ये जो kosovo का जो मुद्दा है ना, इसके कारण balkans में फिर लड़ाई छिड़ सकती है, क्योंकि serbia ने आज दिन तक 8 साल हो चुके हैं kosovo की आज़ादी को मानने से इनकार कर दिया है। उन्होंने कहा है कि ये बिल्कुल गलत है, पूरी तरह से गलत है, हम kosovo को आज़ादी नहीं दे सकते। तो अगर बॉल्कन में अब अगर लड़ाई होगी तो इस मुद्दे के कारण होगी, ऐसा सिक्योरिटी एनालिस्ट का कहना है। तो ये एक छोटा सा रिकैप हो गया। अब हम देखेंगे उन मिलोसेविच भाई साहब का क्या हुआ। मिलोसेविच ने 2000 में अपना कार्यकाल पूरा होने से पहले ही चुनाव की घोषणा कर दी। उन्हें लगा कि मैं फिर से जीत जाऊंगा और अपनी सत्ता पे जो पकड़ है और मजबूत हो जाएगी। हुआ इसका बिल्कुल उल्टा, ये चुनाव हार गए। तो इस प्रेसिडेंशियल इलेक्शन में हारने के बाद पहले तो जैसे हर तानाशाह करता है, मिलोसेविच ने मना कर दिया रिजल्ट मानने से। उन्होंने कहा नहीं नहीं, ये तो झूठे रिजल्ट हैं, ऐसे नहीं है, फ्रॉड हुआ है और मैं सत्ता नहीं छोड़ूंगा। लेकिन जनता सड़कों पे उतरी और बेलग्रेड में कई दिनों तक प्रदर्शन हुए। इसे कई बार बुलडोज़र रेवोल्यूशन भी कहा जाता है। क्या हुआ था कि एक व्यक्ति इस प्रदर्शन में बुलडोज़र लेकर आ गया पार्लियामेंट बिल्डिंग के सामने और उसने अपना बुलडोज़र खड़ा कर दिया कि अगर मिलोसेविच ने सत्ता नहीं छोड़ी तो मैं तो बुलडोज़र चढ़ा दूंगा पार्लियामेंट के ऊपर। ऐसे में जनता के प्रोटेस्ट के सामने मिलोसेविच को अपनी जो प्रेसिडेंसी है वो छोड़नी पड़ी और जो व्यक्ति चुनाव जीता था उसे वो सत्ता हस्तांतरित करके अपने फार्म हाउस पे आराम से जीने लग गए। लेकिन कुछ ही महीने बाद मिलोसेविच को अरेस्ट कर लिया गया। चार्जेस थे उनके ऊपर करप्शन के। करप्शन चार्जेस के तहत serbia की सरकार ने उन्हें गिरफ्तार किया था। अब यूएसए ने क्या कहा? यूएसए ने कहा कि अगर आप इन्हें इंटरनेशनल जो कोर्ट हमने बनाया है, जो क्रिमिनल कोर्ट बनाया गया है यूगोस्लाविया के war क्राइम्स के लिए, अगर आप वहाँ पे उनके खिलाफ मुकदमा चलाने की हमें परमिशन देते हो, यानी आप उनका प्रत्यर्पण करते हो, तो हम आपको बहुत सारा फॉरेन एड देंगे, पैसा दिया जाएगा। और ये फॉरेन एड serbia को सिर्फ तभी मिलेगी जब मिलोसेविच का प्रत्यर्पण किया जाता है। तो मिलोसेविच को वहाँ की सरकार ने आराम से एक हवाई जहाज़ में बिठाया और मिलोसेविच को भेज दिया गया नेदरलैंड्स, जहाँ पे इनके खिलाफ मुकदमा चलाया गया war क्राइम्स का। और 2006 में इनकी हार्ट अटैक से डेथ हो गई थी और हार्ट इस इसका मुकदमा ख़त्म ही नहीं हो पाया था, उससे पहले इनकी मौत हो गई। लेकिन जब इनकी मौत के बाद में उसका मुकदमे का जो फैसला आया उसमें इन्हें दोषी पाया गया था। और croatia में भी क्या हुआ, जो वो नेशनलिस्ट सरकार आई थी उसे भी लोगों ने वहाँ से सत्ता से हटा दिया, इलेक्शंस में नेशनलिस्ट सरकार हट गई। तो अब थोड़ा सा मामला शांत हो गया है balkans में। जो अत्यधिक राष्ट्रवाद की बातें होती थी वो थोड़ी शांत हो गई हैं। जो राष्ट्रवाद के नाम पे भावनाएं भड़काई जाती थी वो चीज़ अब कम हो रही है balkans में। तो अब शांति है, पिछले 15-16 सालों से वहाँ पे कोई लड़ाई नहीं चल रही है और अब काफ़ी अच्छा एरिया है, डेवलपिंग एरिया है, टूरिज़्म बहुत बूम कर रहा है, खास करके जो slovenia जैसे देश हैं, slovenia और bosnia, यहाँ पे भी टूरिज़्म बढ़ रहा है इतनी लड़ाई होने के बाद भी। तो इसी के साथ बाल्कन war की history ख़त्म हो जाती है। जाने से पहले आपसे मैं एक टॉपिक डिस्कस करना चाहता हूँ। आप मुझे ये बताइए सोच के कि आपको क्या लगता है, बाल्कन wars एथनिसिटी के कारण हुए थे? क्या सिर्फ एक ही कारण था एथनिक वायलेंस जिसके कारण ये लड़ाइयाँ शुरू हुई थी? तो इसका आंसर है नहीं, बाल्कन wars सिर्फ एथनिसिटी के कारण नहीं हुए थे। पॉलिटिक्स जो है वो हमेशा घूमती है कंट्रोल के लिए। अलग अलग ग्रुप्स हैं, वो कोशिश करते हैं कि हमारा सत्ता पे कंट्रोल हो जाए, हम सत्ता पे काबिज़ हो जाएं। और सत्ता पे काबिज़ होने से क्या मिलेगा आपको? रिसोर्सेज पे आपका कंट्रोल हो जाएगा। अगर आपके पास पावर है तो आपके पास रिसोर्सेज हैं, और सारी लड़ाई इस रिसोर्सेज के लिए है। तो कोई भी डेमोक्रेसी देख लीजिए या चाहे किसी भी तरह का कोई भी सरकार आप देख लीजिए, वहाँ पे अलग अलग ग्रुप्स होंगे और वो ग्रुप हमेशा कोशिश करेंगे। कहीं पे वो पॉलिटिकल पार्टीज़ हो सकती हैं, कहीं पे एथनिक ग्रुप्स हो सकते हैं, कहीं पे रिलीजियस ग्रुप्स हो सकते हैं, हर देश में वो अलग होता है। yugoslavia में ये ग्रुप कौन से थे? एथनिक ग्रुप्स थे। इनके बीच में ये कंट्रोल की लड़ाई थी रिसोर्सेज के लिए, और रिसोर्सेज से मेरा मतलब है पॉलिटिक्स, ये पॉलिटिक्स थी मेनली कंट्रोल के लिए, सत्ता पे, सत्ता से रिसोर्सेज पे। तो yugoslavia में ऐसा नहीं है कि ये इर्रेशनल वायलेंस था कि लोग बिना सोचे समझे अपने पड़ोसियों को ए, एक दिन अचानक से उठ के और मौत के घाट उतारना उन्होंने शुरू कर दिया। जी नहीं, ऐसा नहीं है, ठीक है। कई सदियों से ये सारे एथनिक ग्रुप्स आपस में भाईचारे के साथ शांति से रह रहे थे। इनफैक्ट शहरों में, खास करके सिटीज़ में, अर्बन सेंटर्स में ज़्यादातर जो शादियां हैं वो इंटर एथनिक होती थी, अलग अलग एथनिसिटीज़ के बीच में शादियां होती थी। तो ऐसा भी नहीं है कि इन एथनिसिटीज़ के बीच में कोई उठना बैठना या किसी तरह के कोई संबंध नहीं थे, इनके बीच में बहुत अच्छा भाईचारा था। तो ये लड़ाई मेनली पॉलिटिकल थी, ये पॉलिटिकल कॉन्फ्लिक्ट थी, राजनीतिक लड़ाई थी। और इसका कारण क्या था? ये प्रोसेस जो राज सत्ता में हमेशा चलता है, हु गेट्स व्हाट, किसे क्या मिल क्या मिलेगा, किसके पास रिसोर्सेज रहेंगे। और ये रिसोर्सेज की मारामारी क्यों हुई? क्योंकि पॉलिटिकल और इकोनॉमिक रिफॉर्म्स का प्रोसेस फेल हो गया। पॉलिटिकल रिफॉर्म प्रोसेस क्या था? tito के मरने के बाद रोटेटिंग प्रेसिडेंसी पूरी तरह से फेल है, नाम का प्रेसिडेंट है, कोई पावर नहीं है उसके पास। तो मिलोसेविच जैसे पावरफुल नेता सारी सारी सत्ता अपने पास रखना चाहते थे, उन्होंने इस राष्ट्रवाद का सहारा लिया। इकोनॉमिक रिफॉर्म्स 80 के दशक के आ, सारे रिफॉर्म फेल हो गए, आईएमएफ ने जो लागू करवाए थे, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ा, हाइपर इन्फ्लेशन बढ़ा। तो ऐसे में नेताओं ने किसका सहारा लिया? फिर से नेशनलिज्म का। एक राइटर थे सैमुअल जॉनसन नाम के, उन्होंने लिखा था, बहुत फेमस लाइन है उनकी, patriotism is the last refuge of the scoundrel. तो जो दुष्ट किस्म किस्म जो दुष्ट किस्म के नेता होते हैं वो आखिरी हथियार की तरह हमेशा पेट्रियटिज्म या नेशनलिज्म की बात करेंगे। जब सारी दुकान फेल हो जाएगी उनकी, सारे हथियार उनके विफल होंगे, तब वो राष्ट्रवाद की बातें करना शुरू कर देंगे लोगों की भावनाएं भड़काने के लिए। राष्ट्रवाद अच्छा राष्ट्रवाद, सच्चा राष्ट्रवाद तब होता है जब वो देश के काम आ रहा हो। तो इस राष्ट्रवाद का सहारा हमेशा नेताओं ने सिर्फ और सिर्फ तब लिया जब उन्हें अपने खुद के हित साधने थे, उन्हें अपने खुद के गोल्स, उनके खुद के जो लक्ष्य थे वो पाने थे, और इसके लिए उन्हें जनता का साथ चाहिए और जनता का साथ मिलेगा राष्ट्रवाद की भावनाएं बढ़ाने से। और इस राष्ट्रवाद की भावनाओं ने लेकिन एक बहुत बड़ा नुकसान ये करा यूगोस्लाविया में कि सिक्योरिटी डिलेमा खड़ा हो गया। सिक्योरिटी डिलेमा का क्या मतलब है? देखिए, croatia में राष्ट्रवाद की भावना आई, ठीक है, तो croatia में राष्ट्रवादी पार्टी चुनाव जीत के आती है। उसने कहा था कि अब हम सर्ब्स के खिलाफ आ, कुछ भी करेंगे, serbia से croatia को बचाएंगे। उन्होंने पुराने जो वर्ल्ड वॉर टू के जो सिंबल्स हैं उन्हें अपनाना शुरू कर दिया। ऐसे में जो वहाँ के सर्ब्स हैं, जो माइनॉरिटी हैं, croatia में रहने वाले सर्ब, वो अपनी सिक्योरिटी को लेकर चिंतित हुए। उन्होंने अपने आप को ऑटोनॉमस घोषित कर दिया, हथियार उठा लिए। तो ये जो डिलेमा है ये जगह जगह यूगोस्लाविया में आया और उसका कारण ये है कि वहाँ पे बहुत सारी मिक्स एथनिसिटी के लोग रहते हैं, कई जगह माइनॉरिटीज़ हैं, कई जगह मेजॉरिटी हैं। तो ऐसी जो स्थिति है उसके कारण ये सिक्योरिटी डिलेमा दुनिया के कई एरियाज़ में देखने को मिलता है। इसका एक एग्जांपल आप इराक भी देख सकते हैं। मैंने अपने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था इराक के बारे में, वहाँ की सोसाइटी शिया सुन्नी जो कॉन्फ्लिक्ट है और सत्ता को लेकर कैसे सुन्नी जो हैं वो मेनली पावर में थे, उसके बाद अब शिया आए हैं तो वापस वहाँ पे सिक्योरिटी डिलेमा हो गया है सुन्नीस के लिए। तो ये है पूरा एथनिसिटी से लेकर जो सवाल उठता है लड़ाई का और बाल्कन war का। आई होप आपको ये लेक्चर अच्छा लगा होगा। प्लीज़ कमेंट्स में मुझे फीडबैक दीजिए कैसा रहा ये lecture. Thank you very much for watching this. Have a good day.